तो ये आपका आधुनिक भारत का Master Video है, पार्ट टू, दूसरा भाग। पहला भाग देखा है आप लोगों ने। आधुनिक भारत में मैंने प्राचीन भारत का पहले आ चुका था, काफ़ी पहले। सबसे पहला Master Video जो मैंने बनाया वो प्राचीन भारत का ही बनाया। प्राचीन भारत के बाद फिर मध्यकालीन भारत भी आया, उसे भी कंप्लीट किया गया। आधुनिक भारत एक बड़ा सेक्शन होता है, आधुनिक भारत से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी आते हैं। तो आधुनिक भारत को ये दूसरा पार्ट है, इसका फाइनल एपिसोड और आएगा। फाइनल एपिसोड मतलब नेक्स्ट पार्ट एक और बचेगा जिसमें वो कंप्लीट होगा, जिसमें मैं इंडियन पोस्ट इंडिपेंडेंस भी कवर कर सकता हूँ यदि हुआ तो। तो होलिस्टिक अप्रोच से यदि मैं कहूँ तो इसमें काफ़ी कुछ मैंने कवर किया है। ये भी कह सकता हूँ कि यदि आप इसे कर लेंगे तो आपके फैक्ट की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। Master Video मतलब कम समय में आप ज़्यादा पढ़ के जा सके एग्ज़ाम के जस्ट पहले। आपका एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम से जस्ट पहले पढ़िए, मेहनत कीजिए और तुरंत पहुंचिए, तुरंत कॉन्फिडेंस लीजिए। बूस्टअप है, ग्लूकोज का काम करेगा आपको, ठीक है। तो चलिए इसको प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इसमें मुझे क्या क्या कराना है। सबसे पहली चीज़, पिछले जो सेशन थे, पिछला जो Master Video था उसमें मैंने कंप्लीट आपको शुरुआत से कराया था। आधुनिक भारत का इतिहास कहाँ से प्रारंभ होता है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो है आधुनिक भारत के इतिहास को प्रारंभ किया गया था। उसमें मैंने आपको कंप्लीट जो है प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, फिर आकर के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इसके बाद भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, वो सभी विषयों पर चर्चा मैंने बड़ी डिटेल से की थी। और लास्ट विषय वस्तु पर जहाँ पर मैंने आपको छोड़ा था वो था गवर्नर्स। आज जो है यहाँ पे मैंने पूरी लिस्टिंग ली है, जितने गवर्नर हुए हैं, जितने बंगाल के गवर्नर, जितने बंगाल के गवर्नर जनरल, जितने भारत के गवर्नर, भारत के गवर्नर जनरल, जितने भारत के वायसराय, मतलब कंप्लीट लिस्ट चक्रवर्ती राजगोपालाचारी तक की बात हुई है। शुरुआत मैंने किया है रॉबर्ट क्लाइव से और ख़त्म कर रहा हूँ चक्रवर्ती राजगोपालाचारी पे। तो एक बहुत बड़ी थीम, और इसमें उनके कार्यकाल में क्या क्या घटनाएं हुई, यदि किसी घटना को एक्सप्लेन करना होगा तो मैं एक्सप्लेन भी करता चलूँगा, और जो फैक्चुअल नॉलेज है वो फैक्चुअल नॉलेज मैं यहाँ पे दूंगा, ठीक है। तो आपको बड़े इत्मीनान से, बड़े धैर्य के साथ मुझे सुनना है, तनाव बिल्कुल नहीं लेना, ठीक है। खाली बिल्कुल फ्री माइंड से बैठिए, अपनी मेमोरी को थोड़ी देर के लिए है ना खाली कर दीजिए, बाकी के टेंशन को ख़त्म कर दीजिए, बस मुझे गौर से सुनना है। मेरा प्रयास ये होगा, मेरे पढ़ाने की शैली आपके ध्यान को अट्रैक्ट कर लेगी और ये सब फैक्ट आपको दे देगी। बस तैयार तरीका ये होना चाहिए, आपको मुझे ध्यान से सुनना है बस, और कुछ नहीं करना, ठीक है। समय लगेगा, टॉपिक बड़ा है तो समय लगेगा, लेकिन जो भी समय लगेगा हम देख लेंगे, हम कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। मैं प्रारंभ करूं, इसे बिगिन करूं। आप लोग किसी तरीके से टेंशन मत आइएगा, बस आप लोगों की भी एक परीक्षा की घड़ी है। तो शुरू करते हैं। तीन विषयों से मैं चर्चा प्रारंभ करता हूं। पहला है बंगाल के गवर्नर। यह आमतौर पे आता है कि मैं, चूंकि आप जानते भी होंगे, जो नहीं जानते होंगे वो जान जाएंगे, जो जानते होंगे, कुछ कमियां होंगी तो वो दूर हो जाएंगी, बाकी जो बहुत जानते होंगे उनका रिवीजन हो जाएगा। एक बार इन तीनों विषयों पर चर्चा करते हैं। बंगाल का गवर्नर ये क्या है, बंगाल का गवर्नर जनरल ये क्या है, भारत का गवर्नर जनरल ये क्या है, भारत का वायसराय क्या है, क्या गवर्नर जनरल और वायसराय एक ही व्यक्ति था या दोनों अलग अलग व्यक्ति थे? पहले थोड़ा सा इसे समझते हैं। देखिए होता क्या है, जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ ए डी में ब्रिटेन में बनी तो वहाँ की महारानी ने जब उसको चार्टर दिया, राजलेख दिया, जिसके तहत वो भारत पर ट्रेड करने के लिए कंपनी बनकर आई, ठीक है। और जब कंपनी बनकर आई तो यहाँ पर आकर के उन्होंने पर्टिकुलर, जब यहाँ के राजाओं से मिले, मुगल काल चल रहा था, जहांगीर का शासन चल रहा था, तो शासकों से आज्ञा माननी शुरू की कि हमको जो है अधिकार दे दीजिए, हमें इस क्षेत्र में व्यापार करना है, कोठी खोलनी है। लाइसेंसिंग सिस्टम तो तब ऐसा होता नहीं था, लेकिन राजाओं से एक बार, क्योंकि उनकी भूमि का उपयोग कर रहे हो आप, तो आकर के यहाँ पे हेस्टिंग पहले आया, जहांगीर से मिला, उससे बात की कि भाई कारखाना खोलना है, फैक्ट्री खोलना है। फिर जानसोर आया, है ना, जानसोर तो मनसबदारी प्रणाली के अंदर मनसब भी रहा है। तो ओवरऑल जब ये आए और आने के बाद इन्होंने अपने अपने ठिकाने ढूंढने चालू किए, सूरत पहुंचे, है ना, तो धीरे धीरे बंदरगाह वाले तटीय क्षेत्रों पर ये पहुंचना चालू हो गए। उसी दौरान तीन प्रेसिडेंसियों का विकास हुआ, ठीक है। पहली प्रेसिडेंसी आपकी जो महत्वपूर्ण थी मद्रास प्रेसिडेंसी, दूसरी प्रेसिडेंसी आपकी बंबई प्रेसिडेंसी और तीसरी कोलकाता प्रेसिडेंसी। ये तीन प्रेसिडेंसी थी जिनके माध्यम से ये प्रशासन करना शुरू करेंगे, ठीक है। अब इन प्रेसिडेंसी पर कोई बैठे, ऊपर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कोई प्रतिनिधि बैठना चाहिए। देखो दो चीजें समझना है, कंपनी का शासन प्लस राजा का शासन। राजा का शासन बहुत बाद में आएगा। ब्रिटेन राजा ने यहां पर शासन अठारह सौ सत्तावन से पहले कभी नहीं किया, इनडायरेक्ट रूप से था वो, ठीक है। कंपनी ने शासन किया, एक प्राइवेट कंपनी थी यहां पर ईस्ट इंडिया कंपनी, उसका शासन था। तो इन तीनों प्रेसिडेंसियों में उसने अपना प्रतिनिधि बैठाया। वो प्रतिनिधि वो प्रतिनिधि सत्रह सौ तिहत्तर से पहले, सत्रह सौ तिहत्तर का एक रेगुलेटिंग एक्ट आता है, नाम ही है रेगुलेटिंग, विनियामक अधिनियम। उस अधिनियम से पहले वो प्रतिनिधि गवर्नर कहलाते थे। सिंपल और आसान भाषा में सत्रह सौ तिहत्तर से पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रेसिडेंसियों पर जितने प्रतिनिधि होते थे वो गवर्नर कहलाते। मद्रास का गवर्नर, बंगाल का गवर्नर, है ना, बंबई का गवर्नर, अलग अलग गवर्नर ऐसे होते थे। यहाँ पर हमारी चर्चा होगी बंगाल के गवर्नर की। क्यों बंगाल के गवर्नर की? क्योंकि बंगाल ही एक ऐसा पहला क्षेत्र था जहां पर इन्होंने राजनीतिक नियंत्रण के साथ साथ प्रशासनिक नियंत्रण भी स्थापित किया। दोनों चीजें, राजनीतिक नियंत्रण अलग चीज है, प्रशासनिक नियंत्रण अलग चीज है।
ठीक है, राजनीतिक नियंत्रण के साथ साथ प्रशासनिक। वैसे तो यदि आप देखें तो रॉबर्ट क्लाइव ने अर्काट विजय से ही ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की राजनीतिक नींव डाल दी थी। अब रॉबर्ट क्लाइव कौन है, हो सकता है इसमें भी संकट में हो, है ना, जानते हैं ना। रॉबर्ट क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन प्लासी के युद्ध में था, उससे पहले ही उसने अर्काट विजय की थी और अर्काट विजय पे ही उसने यहाँ पर कंपनी के शासन प्रशासन को परिपक्व बनाना शुरू कर दिया था, वहां से उसकी शुरुआत थी। लेकिन जो बड़ा रूप देखने को आया वो बंगाल का रीजन आया, वो प्लासी के युद्ध में देखने को आया। ठीक है, तो पहला है बंगाल के गवर्नर। बंगाल के गवर्नर मतलब British British East India company के प्रतिनिधि, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया के कंपनी के प्रतिनिधि जो बंगाल पे कार्य करते थे, बंगाल के गवर्नर। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, शासन सत्ता पर इनकी पकड़ बनती चली गई। पहले बंगाल जीता, फिर बगल में बिहार पहुंचे, उड़ीसा पहुंचे, बफर धीरे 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 इनका विस्तार होना शुरू हो गया, है ना। ऐसे ऐसे गवर्नर आएंगे या गवर्नर जनरल आएंगे जो धीरे धीरे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन प्रशासन का विस्तार करेंगे। आगे चल के वेलेस्ली आएगा, उससे आगे जाएंगे लॉर्ड हेस्टिंग आएगा, उससे आगे जाएंगे तो लॉर्ड डलहौजी आ जाएगा, है ना। ऐसे शासक आएंगे जो विस्तारवादी सोच रखते थे, वो चाहते थे कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रशासन बढ़े, और उसी दृष्टिकोण पे इन्होंने क्या किया, भारत को क्षेत्रों को कैप्चर, बहुत सारी तकनीकी थी, युद्ध के द्वारा करते थे, सहायक संधि लाद देते थे, है ना, कुशासन का आरोप लगाकर क्षेत्र का विलय कर लेते थे, या और भी बहुत सारे तरीके थे, व्यापकत का सिद्धांत लेकर के आ गए, ऐसे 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 टेक्निक्स लेकर आए कि यहाँ पर किसी को दिखे भी नहीं कि हम अपना विस्तार कर रहे हैं और विस्तार भी कर लें। ऐसा करके इन्होंने सिस्टम डेवलप किया था। ये सब चीज़ें मैं बड़े डिटेल से भी समझाने वाला हूँ कि किसने क्या क्या तरीका अपनाया यहाँ पर अपने शासन सत्ता को बढ़ाने के लिए, ठीक है, वो चीज़ें मैं बता दूंगा। तो जब इनके क्षेत्र का विस्तार हो रहा था तो संसद की नज़र पड़ी, ऊपर से संसद देख रही थी, अरे ईस्ट इंडिया कंपनी, जैसे मान लीजिए रिलायंस यहाँ से जाए अफ्रीका में काम करने लगे और वहाँ के क्षेत्रों को जीत करके वहाँ पे शासन चलाना शुरू कर दे, तो भारत सरकार एक बार देखेगी ना कि रिलायंस वहाँ तो व्यापार करने गई थी, कर क्या रही है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहाँ पर प्रशासनिक नियंत्रण किया, व्यापारिक व्यापार के लिए आए थे, ट्रेड के लिए आए थे, यहाँ पे प्रशासन कर रहे हैं, तो संसद की नजर जानी शुरू हुई और संसद ने कानून पारित करने शुरू किए। पहला कानून निकल के आया सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक। उसके बाद से उन्होंने पैनी नजर रखी और कुछ ना कुछ पावर्स जो हैं लिमिटेड कर दी, बहुत सारी शक्तियों को सीमित कर दिया, संसद के अंतर्गत कर दिया। वो सब मैं समझाऊंगा। देखो, यदि हम बात करते हैं चार्टर एक्ट्स की, यदि हम बात करते हैं भारत शासन अधिनियम की, अगर हम बात करते हैं भारत परिषद अधिनियम की, तो पॉलिटी की विषय वस्तु है।
पॉलिटी का Master Video जो मेरा है उसमें मैंने सारा सिनेरियो समझाया है कि क्या है। सत्रह सोलह सौ के एडी के एक्ट को बताया, सोलह सौ एडी, सत्रह सौ छब्बीस का एक्ट, सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट, सत्रह सौ इक्यासी का एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का एक्ट, सत्रह सौ तिरानवे का एक्ट, अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ बानवे, उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस, ऐसे करके जितने भी एक्ट हैं मैंने वहाँ पर कंप्लीट किए हैं, कोई एक्ट नहीं छोड़ा है। तो एक बार उससे देख लेंगे तो आपके एक्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। एक एक छोटे छोटे विषय बंधु को भी मैंने वहां पर बताया, लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ गवर्नर जनरल लूंगा, एक्ट नहीं लूंगा। एक्ट अलग विषय होता है, ये अलग होता है। और पॉलिटी की विषय वस्तु, क्योंकि संविधान का ऐतिहासिक विकास है, ये हमें देखना है भारत का ऐतिहासिक विकास, इतिहास आधुनिक भारत का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बंगाल के गवर्नर, ठीक है, हम तीन भागों में बांटने पढ़ने वाले हैं। पहला भाग है बंगाल के गवर्नर। ये अवधि है प्लासी के विजय के बाद। प्लासी की विजय सत्रह सौ सत्तावन में हुई। प्लासी के विजय के बाद सत्रह सौ बहत्तर तक बंगाल के गवर्नर्स रहे। लेकिन सत्रह सौ तिहत्तर में जैसे ही रेगुलेटिंग एक्ट आया, उस समय बारेन हेस्टिंग वहां का बंगाल का गवर्नर था, वो तुरंत ही बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया। कुछ नहीं हुआ, व्यक्ति वही है, पोस्ट का नाम बदल दिया गया, बंगाल का गवर्नर जनरल, उसे सुप्रीम बना दिया गया। किसके ऊपर सुप्रीम बनाया गया? मद्रास और बंबई की प्रेसिडेंसियों को उसके अंदर में रख करके उसको ज्यादा पावरफुल बना दिया गया, ठीक है, एक पर्सन को, सिंपल और आसान भाषा में, कुछ नहीं है। सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट और कुछ नहीं। इसके बाद क्या होता है, आगे का सिनेरियो पढ़ते हैं। बंगाल के गवर्नर जनरल रहेंगे अठारह सौ तैंतीस तक, ठीक है। लेकिन अठारह सौ तैंतीस में क्या था, इनका विस्तार बहुत हो चुका था, शासन प्रशासन का इनको केंद्रीकरण करना था। अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट आया और अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट से लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया इन्होंने। तो एक नया टर्म्स निकल गया कि भारत का गवर्नर जनरल। हुआ कुछ नहीं, एक एक्ट आया, उस एक्ट ने नाम बदल दिया उसका, भारत का गवर्नर जनरल। अब उसका दायरा बढ़ा कर दिया, शासन प्रशासन को केंद्रीकृत कर दिया। इसके बाद कुछ नहीं होता, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, ठीक है। क्रांति एक बहाना थी, ब्रिटिश संसद को यह लग रहा था कि अब इनको किसी तरीके से खत्म किया जाए, और उस क्रांति के बहाने को ध्यान में रखते हुए उन्होंने कुछ नहीं किया। और जैसे ही क्रांति खत्म हुई, सफल तो नहीं हो पाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जिस उद्देश्य के लिए हुई थी वो तो पूरा नहीं हुआ, लेकिन एक काम जरूर हो गया, कंपनी का शासन खत्म हो गया भारत से, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद तुरंत एक एक्ट आता है अठारह सौ अंठावन का भारत शासन अधिनियम। उस अधिनियम के तहत ही गवर्नर जनरल का पद खत्म, कंपनी का पद खत्म, वायसराय की पोस्ट आ जाती है। अच्छा, एक बात और मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं, वायसराय गवर्नर जनरल अलग अलग थे या एक ही थे, ये बहुत जरूरी है। वायसराय और गवर्नर जनरल एक ही व्यक्ति था, समझ रहे हैं? कुछ देर के लिए मैं अपने आप को लेता हूं, है ना, कि मैं वायसराय भी हूं, अभी आया हूं, पोस्टेड हुआ हूं, वायसराय और गवर्नर जनरल दोनों के रूप में काम करूंगा। लेकिन कैसे करूंगा? यहां पे देसी रियासतें थी छोटी छोटी। यदि मैं देसी रियासतों के पास जा रहा हूं, वो स्वतंत्र थी, है ना, उनको तो किसी ने कैप्चर नहीं कर रखा था, देसी रियासतें थी जहां पे राजा होते थे, तो मैं उनके पास गया। विदेश नीति तो आपने पढ़ी ली है, है ना, किसी विषय पर चर्चा करने, क्राउन की कोई बात कहने, कुछ भी, तो मैं उनके पास गया। तो जब मैं उनसे मिलने जाऊंगा देसी रियासतों से, तो वायसराय कहा जाऊंगा, ठीक है। लेकिन जब मैं ब्रिटिश प्रांतों में शासन कर रहा हूंगा तब मैं क्या कहा जाऊंगा? Governor general. समझ रहे हैं? पर्सन एक ही है, दो कामों में नाम बदल गए। समझ रहे हैं? जब वो जा रहा है शासन करने तो वो गवर्नर जनरल कह रहा है, और जब वो व्यक्ति जा रहा है देसी रियासतों से मिलने तो वही व्यक्ति वायसराय कहला रहा है। अब आपकी मर्जी, जो कहना हो कह लो, ठीक है, कोई अलग अलग नहीं कि वायसराय ये है वो वायसराय, ये सब कुछ नहीं सोच रहा कि अरे इसको वायसराय भी कहते हैं गवर्नर जनरल, कुछ नहीं कहते, सब बराबर है, ठीक है, उसमें टेंशन नहीं लेना। व्यक्ति एक है, जगह जगह पे नाम बदल गया। चलो छोड़ते हैं इसको। तो अब एक एक करके बताऊंगा। शुरुआत करते हैं प्लासी के तुरंत बाद से। रॉबर्ट क्लाइव एक महत्वपूर्ण व्यक्ति, बड़ा इसके इससे बड़ी सीख लेनी चाहिए, बड़ा इंस्पिरेशनल पर्सन है, बड़ा प्रेरणादायी व्यक्तित्व है। क्यों प्रेरणादायी व्यक्तित्व? बहुत छोटे से उभर के आया, बहुत छोटे से उभर के आया और बंगाल का गवर्नर बना। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की नींव रखी इस व्यक्ति ने। ये सत्रह सौ चवालीस में कंपनी का क्लर्क बन के आया था। क्लर्क समझते हैं? सी ग्रेड की जॉब है ना, डी में भी आती है, अच्छा डी में आती है, सी या डी एज you wish, अच्छा ठीक है। तो सत्रह सौ चौवालीस में कंपनी का क्लर्क बन के आया, लेकिन सत्रह सौ इक्यावन एडी में उसने अर्काट विजय दिला दी। और जब अर्काट विजय उसने दिलाई, अंग्रेजी साम्राज्य की नींव रखी, तो धीरे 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 उसको प्रमोट करना शुरू किया गया। और सत्रह सौ सत्तासी में जैसे उसने प्लासी विजय की, तुरंत उसे बंगाल का गवर्नर बना दिया गया। ठीक, उसकी व्यक्तिगत योग्यता योग्यता कुछ नहीं थी। प्लासी का युद्ध तो महज एक षड्यंत्र था जो दिखाना था, वो तो पूरी तरीके से कुछ युद्ध था नहीं, उसके पीछे की कहानी कुछ और थी, वो युद्ध लड़ा ही नहीं गया, है ना। प्लासी का युद्ध तो पूरी षड्यंत्र की कहानी थी। चलो अलग बात है, मैंने इसको समझाया भी है पिछले Master Video पे। चलो, तो सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी विजय हुई, परिणाम स्वरूप बंगाल का गवर्नर बन गया। और बंगाल का गवर्नर बनते ही या उससे पहले ही थोड़ा उसने दोहरी प्रणाली व्यवस्था स्थापित कर दी। दोहरी प्रणाली क्या? टैक्स वसूली हमारा प्रतिनिधि करेगा, टैक्स वसूली हमारा प्रतिनिधि करेगा, शासन प्रशासन का काम राजा करेगा। समझ रहे हैं? पैसा हम इकट्ठा करेंगे, प्रशासन आप कर लो। इसे बोलते हैं दोहरी प्रणाली। दो लोगों का शासन, पैसा कोई और इकट्ठा कर रहा है, प्रशासन कोई और कर रहा है, है ना। तो इसने क्या किया, बंगाल में दोहरी व्यवस्था लगाई। कैसे कैसे व्यवस्था लगाई? कंपनी की तरफ से दीवानी का कार्य उसने बंगाल में एक थे पर्सन रजा खां, ठीक है, रजा खां को दे दिया, उप निजाम बनाया इन्हें, उप दीवान बनाया। और बिहार में राजा सिताब राय, दो पर्सन थे, रजा खां और राजा सिताब राय, ये दो पर्सन को उसने सौंप दिया कि बिहार में आप वसूलोगे और यहाँ पे आप वसूल के दोगे। अपने प्रतिनिधि बैठा दिया इन लोगों ने। अभी कंपनी डायरेक्ट नहीं टैक्स वसूल रही, क्यों वसूले, अभी अभी तो आए हैं, है ना। पहले थोड़ा सा माहौल जान लेते हैं, समझ लेते हैं लोगों को, अभी धीरे धीरे कम्युनिकेशन स्किल डेवलप कर लेते हैं। तो अभी उन्हीं के माध्यम से जो लोगों के बीच में रह रहे हैं, अभी डायरेक्ट नहीं कूदना चाह रहे हैं, समझ रहे हैं, डायरेक्ट आग में हाथ नहीं डालना चाह रही कंपनी, पहले एक सेफ्टी वाल्व लगा करके, सेफ्टी वाल्व ये थे, ठीक है। तो इन्होंने दीवानी के अधिकार को अपने पास ले लिया, प्रशासनिक अधिकार राजा को दे दिया। इसके बाद इसने और क्या क्या किए, एक तो टकसाल बनाई एक, है ना, अगस्त सत्रह सौ सत्तावन में एक टकसाल बनाई, कंपनी के सिक्के चलवाने चालू कर दिए। यहीं से दिख जाता है इनका स्वरूप कि सिक्के चलवा रहे हैं, इसका मतलब यहाँ के शासन व्यवस्था से अलग कुछ व्यवस्था स्थापित करना चाह रहे हैं, ठीक है। सिक्के चलाने शुरू कर दिए। सत्रह सौ उनसठ में एक लड़ाई हुई जिसमें यूरोपियों को ही बाहर निकाल दिया गया, जिसका नाम था बेदरा की लड़ाई। सत्रह सौ उनसठ में एक बेदरा का युद्ध हुआ, भारत से डचों को निकाल फेंका गया। डच ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, पहले आई थी, सोलह सौ दो में आई थी, और उस ईस्ट इंडिया कंपनी को निकाला गया। वो भी समझ लिया कि भारत में मेरी दाल गलने वाली नहीं है, चुपचाप इंडोनेशिया जाके बैठ गए, ठीक है। इंडोनेशिया में डचों का शासन था, यहां से जाने के बाद फोकस कर छोड़े, मरे, बहुत लोग मर रहे थे यहाँ पे, फ्रांसीसी भी थे, पुर्तगाली भी थे, डच भी थे, डेनिश भी थे, अंग्रेज भी थे, स्वीडिश भी आ गए थे, भारतीय अलग मर रहे थे, मराठे इधर आ गए थे। मुगल साम्राज्य बेचारा कभी सांस लेता था, कभी लगता था कि इसकी हार्ट बीट खत्म है ना, कभी जिंदा होता था फिर लगता था खत्म। बड़ा बड़ा उसका रोमांचकारी, यदि आप पूरा देखें औरंगजेब के बाद क्या कंडीशंस इनकी हुई, बहुत बुरी हालत हो गई इनकी, है ना। चलो अलग विषय वस्तु है, उस पर मैं नहीं जाऊंगा, आगे बढ़ते हैं। तो बेदरा की लड़ाई में डचों को पराजित किया इसने, ये इसका एक कार्यकाल है। दोबारा फिर आएगा, दोबारा फिर आएगा, ये कब आएगा बताता हूं। इसके बाद जैसे ही रॉबर्ट क्लाइव गया, रॉबर्ट क्लाइव रहा सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ की अवधि तक। इसके बाद दूसरा पर्सन आ गया, दूसरे पर्सन का नाम है हालवेल, ठीक है। दूसरा पर्सन है हालवेल, कब आया? सत्रह सौ साठ में। ये जैसे ही क्लाइव गया, कोई बहुत महत्वपूर्ण कार्य नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कुछ कुर्सी में बैठ गया क्लाइव के जाते ही हालवेल, ठीक है। इसके बाद अगला पर्सन है वेंसीटार्ट, ठीक है। नेक्स्ट पर्सन है वेंसीटार्ट, सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ साठ से सत्रह सौ पैंसठ, पांच साल का शासन रहा। इसके समय महत्वपूर्ण घटनाएं हुई। पहली घटना क्या हुई, मीर जाफर को प्लासी के युद्ध के बाद शासक बना दिया गया था। वही मीर जाफर है जिसने प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों का साथ दिया था, षड्यंत्रकारी सेनापति था वहां पे, है ना, ये राजा बन गया था। सत्रह सौ साठ में जब देखे कि ये हमें कुछ देने वाला नहीं है, घूस देना बंद कर दिया, पैसा देना बंद कर दिया, हमारी मन की नहीं मान रहा। अंग्रेजों ने कहा चलो उतरो, बैठाया मीर कासिम को, उसके दामाद को। और मीर जाफर का दामाद ही था, तो दामाद के लिए ससुर साहब तुरंत कुर्सी खोल के बैठिए, है ना। तो मीर कासिम को सत्रह सौ साठ में वेंसिस्टार्ट के समय में ही गवर्नर बनाए बनाया गया। मीर कासिम नवाब बना। और इसी के समय में ही, ये याद रखिएगा थोड़ा दिमाग में, बाईस अक्टूबर बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को बक्सर का युद्ध हुआ और बक्सर का युद्ध वेंसिस्टार्ट के समय हुआ, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है, सत्रह सौ चौंसठ। इसके बाद आता है फिर रॉबर्ट क्लाइव, फिर भेज देते भाई जाओ फिर देखो। रॉबर्ट क्लाइव फिर आया भारत। रॉबर्ट क्लाइव आया, इलाहाबाद की दो संधियां की इसने, है ना। सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की दो संधियां होती हैं। पहली संधि होती है अवध के नवाब के साथ, दूसरी संधि होती है मुगल सम्राट के साथ। दो संधियां होती हैं, शाह आलम था उस समय, है ना। तो ये दोनों क्यों संधियां होती है, क्योंकि जो बक्सर का युद्ध हुआ था उसमें तीन ताकतें एक साथ लड़ी थी, मीर कासिम, दूसरा अवध का नवाब और तीसरा मुगल सम्राट है। तीनों पराजित हो गए, तो इसने इलाहाबाद की दो संधियां की, ठीक है। इसको ज्यादा डिटेल में मैंने पिछले वाली क्लास में बताया है। नेक्स्ट, वजीर शुजाउद्दौला, मुगल सम्राट शाह आलम, ये दो लोग थे। सोलह अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को ये संधि हुई थी। इसके बाद रॉबर्ट क्लाइव ने देखा कि बड़ा भ्रष्टाचार है, उपहार के नाम पे करोड़ों रुपए लिया जा रहा है। भैया उपहार करोड़ रुपए का कौन देता है? इतने बीस बीस बाईस बाईस लाख रुपए उपहार में लिए जा रहे हैं। उपहार लेना बंद करा दिया। पहला काम तो इसने ये किया, उपहार लेना बंद करा दिया, निजी व्यापार बंद करा दिया। देखिए होता क्या था, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग आते थे व्यापार करने, तो कंपनी का तो मटेरियल लेके ही आते थे, दो किलो अपना भी बांध लेते थे, समझ रहे हैं। तो पहले कंपनी का बेचते थे, बगल में बोलते थे और सस्ता चाहिए क्या, इधर भी है, है ना। तो वो निजी व्यापार भी करते थे, व्यक्तिगत व्यापार भी करते थे। पहले बोला इससे कंपनी का नुकसान हो रहा है, व्यक्तिगत व्यापार बंद करो, तो इसने निजी व्यापार को भी बंद करा दिया। पहले उपहार लेना बंद कराया, निजी व्यापार बंद कराया, आंतरिक कर लगा दिया, सब जगह पर टैक्स लगाना शुरू कर दिया। और क्या किया, सोसाइटी ऑफ ट्रेड की स्थापना की। Society of society of trade है क्या? सोसाइटी ऑफ ट्रेड में यह था कि तीन चार चीजें थी, नमक, तंबाकू और सुपारी। यदि इनका व्यापार होगा तो इसका बेनिफिट किसे मिलेगा, कंपनी को मिलेगा। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऊपर थे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या जो वहां पे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बैठे थे, उन्होंने कहा कि भाई ऐसे कैसे मिलेगा, हमें भी चाहिए। सोसाइटी ऑफ ट्रेड्स को अमान्य कर दिया गया। इसने स्थापना की थी रॉबर्ट क्लाइव ने, लेकिन खत्म हो गया। इसी के समय में ही श्वेत सैनिकों का विद्रोह हुआ था, ठीक है। श्वेत सैनिकों का विद्रोह क्या था, सिंपल और आसान भाषा में, बंगाल और बिहार के बाहर जो सैनिक काम करेंगे उनको दोहरा भत्ता दिया जाना था। समझ रहे हैं? जैसे अभी जम्मू कश्मीर में भारतीय सैनिक जो काम करते हैं उनको भत्ता ज़्यादा दिया जाता है, आपको शायद पता होगा, है ना। वैसे ही यहाँ पर एक सिस्टम क्रिएट किया गया कि जो बंगाल और बिहार के बाहर जाकर के सेवा देंगे वहां पर उनको ज़्यादा भत्ता दिया जाएगा। बंगाल और बिहार के सैनिकों ने, जो ब्रिटिश सैनिक थे, उन्होंने विद्रोह कर दिया। इसे बोलते हैं श्वेत विद्रोह। कब हुआ था? रॉबर्ट क्लाइव के समय। सिंपल और आसान भाषा में, समझ गए? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो ये क्या था, बंगाल एवं बिहार में क्या हुआ, आपका श्वेत विद्रोह हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद कुछ नहीं हुआ। जब ये वापस लौटा तो वहां पर भ्रष्टाचार का इसके ऊपर आरोप लगा दिया गया, लेकिन बाद में देखा गया कि यार इसने ब्रिटिश सरकार के लिए बहुत बढ़िया काम किया है, भारत जैसा उपनिवेश दे दिया, तो इसको मुक्त कर दिया गया। लेकिन ग्लानि हुई, आत्मग्लानि हुई, आत्महत्या कर ली इसने। ठीक है, सत्रह सौ चौहत्तर में आत्महत्या करके निपट गया। रॉबर्ट क्लाइव का किस्सा खत्म। रॉबर्ट क्लाइव यहां से जाता है सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ में। फिर बरेलास्ट आता है। बरेलास्ट के समय में दो तीन घटनाएं होती हैं। पहला तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, हैदर अली का नाम सुना होगा आपने। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध इसी के समय घटना थी। कर्नल स्मिथ की अध्यक्षता में मैसूर पर आक्रमण किया गया था और सत्रह सौ उनहत्तर एडी में हैदर अली के साथ मद्रास की संधि कर ली गई थी। ठीक है, तो ये एक घटना इसके समय महत्वपूर्ण देखने को मिलती है। इसमें हैदर अली पराजित गया था, विजयी हुआ था। वो द्वितीय में उसकी मृत्यु हो जाती है। तृतीय में टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है। चतुर्थ जो होती है सहायक संधि प्रणाली खत्म, मैसूर साम्राज्य सीधा सीधा वेलेजली उसको अपने ऊपर कैप्चर कर लेता है। चलो अलग बात है, आगे बढ़ते हैं। जब बरेलास्ट के बाद एक अंतिम पर्सन है जिसका नाम है कर्टियर, सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर अंतिम बंगाल का गवर्नर है। इसके बाद बंगाल के गवर्नर जनरल आने शुरू हो जाएंगे। क्यों? सत्रह सौ तिहत्तर का लोइटरिंग एक्ट आ जाएगा। कर्टियर के बारे में सिर्फ इतना कहा जा सकता है कि सत्रह सौ सत्तर में इसके समय भीषण अकाल पड़ा बंगाल में, बहुत बड़े स्तर का, लाखों लोग मरे। ठीक है, तो एक बड़ा अकाल इसके समय देखने को मिलता है। ठीक है, इसके बाद अगला पर्सन आया, ये भी बड़े नीचे से शुरू हुआ लेकिन काफी ऊपर तक गया, जिसका नाम है वारेन हेस्टिंग। ठीक, शुरुआत में यहां पर ये एक बहुत योग्य व्यक्ति था, बहुत पढ़ा लिखा, बहुत दार्शनिक किस्म का व्यक्ति। ये कंपनी के राइटर के रूप में लाया गया था। राइटर होते हैं ना, कंपनी के इतिहास का विवरण लिखेगा, लेखक, इस रूप में आया था ये। लेकिन योग्यता ने इसे बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बना दिया। ठीक है, तो सत्रह सौ, यहां पर हमारी बात हो रही है सत्रह सौ बहत्तर में, सत्रह सौ बहत्तर में वारेन हेस्टिंग आया। ठीक है, लेकिन उससे पहले उसकी थोड़ी कहानी जानते हैं। सत्रह सौ पचास में ये भारत आया था। सत्रह सौ पचास में कलकत्ता में ये कंपनी के राइटर के रूप में आया था। सत्रह सौ इकसठ में कलकत्ता परिषद इसने में कार्य किया। फिर सत्रह सौ उनहत्तर में मद्रास काउंसिल का सदस्य बना। सत्रह सौ तिहत्तर एडी का जब रेगुलेटिंग एक्ट आया तो इसको बना दिया गया भारत का पहला गवर्नर जनरल। अब देखो इसमें एक क्वेश्चन समझते हैं, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन है? Warren Hastings. दिमाग में बैठा लो, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन है? Warren Hastings. क्यों बन गया? क्योंकि सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आ गया, इस कारण बन गया, सिंपल और आसान भाषा में। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो रेगुलेटिंग एक्ट आया, उसके कारण से वारेन हेस्टिंग को हम क्या बोलते हैं? बंगाल का पहला गवर्नर। अब क्या क्या काम किया इसने? पहला काम क्या किया? बंगाल में द्वैत शासन समाप्त कर दिया। बोला ये तीसरे लोग क्यों वसूलेंगे भाई टैक्स, हमारे लोग कम पड़ते हैं, ये तो आधा खुद खा जाते हैं, तो द्वैध शासन खत्म कर दिया। वो जो उप निजाम और जो रजा खां थे और उन सबको हटो हटो, यहाँ पे नहीं, हमारे लोग करेंगे टैक्स वसूली, ठीक है। तो टैक्स वसूली का काम खुद ले लिया, पहला काम तो ये। अब इसने क्या किया, एक पॉलिसी लेकर आया, ट्रायल एंड एरर। ट्राई करेंगे एरर आएगा, ट्राई करेंगे एरर आएगा, ट्राई करेंगे एरर आएगा। टैक्स सिस्टम में इसने ट्रायल एंड एरर की पॉलिसी लेकर के आया, समझ रहे हैं, है ना। ट्रायल एंड एरर की पॉलिसी क्या है? पहले लाए टैक्स सिस्टम में पांच साल का, ऐसे कहा कि भाई इस क्षेत्र का टैक्स मुझे कलेक्ट कराना है। इसमें एक आदमी को ढूंढा, पहले नीलामी लगवाई कि कौन चाहता है इस क्षेत्र में टैक्स कलेक्शन करेगा, उसको भी बहुत पैसा मिलेगा, ठीक है। उसके लिए बोली लगाया कि भाई बोली लगाओ इस क्षेत्र की। लोगों ने बोली लगानी शुरू की। पांच साल के लिए उनको कहा कि ये क्षेत्र तुम्हारा है, जिसने सबसे ज्यादा बोली लगाई, और बोला कि इस पे जो टैक्स कलेक्ट करना है और मुझे भी देना है, इतना परसेंटेज मेरा रहेगा। इसको बोलते हैं इजारेदारी व्यवस्था, ठीक है। ये ये परमानेंट सिस्टम नहीं था, अस्थायी था, पांच साल बाद फिर से उसे रिन्यू करना था, समझ रहे हैं। लेकिन असफल हो गया ये। इसके बाद फिर से नया सिस्टम लाया, एक साल के लिए सिस्टम लेकर आया। तो टैक्स सुधार को लेकर के बड़ा जद्दोजहद रही उसके साथ। इसका काम करता है कॉर्नवालिस आके, कॉर्नवालिस करता है सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट कर देता है, ठीक है। चलो वो अलग विषय, पहले इसको समझते हैं। तो वारेन हेस्टिंग आ चुका है। वारेन हेस्टिंग ने द्वैत शासन को समाप्त कर दिया, राजस्व वसूली का अधिकार कंपनी को दे दिया, एक राजस्व बोर्ड की स्थापना की जिसको बोलते हैं बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। राजस्व सुधारों के परीक्षण तथा अशुद्धि करने की जो नीति उसने अपनाई, उसके तहत उसने भूमिकर सुधार के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में राजस्व संग्रहण के अधिकार को उचित बोली वाले जमींदारों को पांच साल के लिए दे देता था, जिसे बोलते थे इजारेदारी व्यवस्था। यह व्यवस्था असफल हो गई। मुगल सम्राट को मिलने वाली वार्षिक पेंशन पहले बंद कर दी, बोला तुम फ्री में खा रहे हो, तुमको क्या को पैसा दे रहे हैं, कौन बताइए। उन्हीं के क्षेत्र को कैप्चर किया, सब कुछ किया, उन्हीं को बोले कौन, है ना। तो मुगल सम्राट को छब्बीस लाख रुपए पेंशन मिलती थी, बंद कर दिया कुछ समय के लिए। सत्रह सौ छिहत्तर में एक वर्षीय व्यवस्था लागू की। सत्रह सौ छिहत्तर में संस्कृत में एक पुस्तक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये पूछी जाती है हर बार वारेन हेस्टिंग के समय में। सत्रह सौ छिहत्तर में संस्कृत में एक पुस्तक कोड ऑफ जेंटुलॉज प्रकाशित की गई।
कोड ऑफ जेंटू लॉज, ये वारेन हेस्टिंग ने संस्कृत में एक पुस्तक प्रकाशित करवाई थी, उसी की थी। इसके बाद इसने सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता में एक मदरसा बनवाया था। ठीक है, मदरसा बनवाना ये सब क्या दिखाता है? अंग्रेज हो मदरसा यहाँ बनवा रहे हो, इसका मतलब क्या सोच है आपकी? आपकी सोच है कि भारत का जो प्राचीन कल्चर है उससे जोड़ के रखा जाए इसको। समझ रहे हैं बात को? कल्चर को छेड़ नहीं रहे हैं ये। अभी ये पॉलिसी चेंज होगी मैकाले के समय में, मैकाले कह देगा क्या साहित्य है तुम्हारा। हमारे यहाँ पे एक लाइब्रेरी में एक रैक में एक रैक में रखी सारी पुस्तकें is equal to तुम्हारे देश की पूरी पुस्तकें, पूरे एशिया की पूरी पुस्तकें, इतना साहित्य है तुम्हारा। बस हमारे एक रैक में चार किताबें रखी हैं, उसका साहित्य इक्वल टू तुम्हारा पूरा साहित्य। ये आकर बोलना शुरू कर देते हैं, ये टसन आ जाता है उनके अंदर। लेकिन अभी नहीं छेड़ रहे, अभी उनकी पॉलिसी अलग है। अभी तो अपने आप को अभी अभी पैदा हुए हैं, अभी अभी कुछ पंगा नहीं लेंगे। तो सत्रह सौ इक्यासी में यहाँ पर जो सिस्टम उन्होंने क्रिएट किया, यहाँ पे कुछ नहीं, कलकत्ता में मदरसा स्थापित कर रहे हैं, संस्कृत में पुस्तकों को प्रकाशित कर रहे हैं ताकि यहाँ के लोग पढ़ें समझें। इसके बाद सत्रह सौ चौहत्तर में इसने बहुत सारे युद्ध किए। पहला युद्ध था रुहेला युद्ध, इसके समय में हुआ। दूसरा आंग्ल मराठा, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध वारेन हेस्टिंग के समय में ही हुआ। तीसरी बात, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध भी हुआ इसी के समय में, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। ठीक है, चलो इतनी बातें ही इसके लिए जरूरी थी। आगे बढ़ते हैं। वारेन हेस्टिंग गया यहां से, यहां से जाते उसके ऊपर महाभियोग लगा दिया गया। क्यों? भ्रष्टाचार करके आया है। बर्क महोदय थे, बर्क महोदय ने इनके ऊपर महाभियोग लगा दिया, लेकिन वहां पर भी वही इनके काम का सबको देख करके इनको मुक्त कर दिया गया। ठीक है, चलो छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है जैक मैफरसन। कुछ लोगों को तो आप पढ़ते ही नहीं हैं, ये भी थे। मैं तो ऐसे ऐसे पढ़ाऊंगा आपको जो आप लोगों ने पहली बार सुने होंगे। ठीक है, जैक मैफरसन एक साल की अवधि है, सत्रह सौ पचासी से सत्रह सौ छियासी। हेस्टिंग के पश्चात एक गवर्नर जनरल काउंसिल के वरिष्ठ सदस्य जैक, इसको उस समय गवर्नर जनरल की काउंसिल थी। ठीक है, गवर्नर जनरल की काउंसिल में चार सदस्य थे। एक सदस्य को, जो वरिष्ठ सदस्य था, उसको बोला कि वारेन हेस्टिंग गया, आप बन जाओ। तो कुछ समय के लिए जैक मैफरसन को बना देते हैं, बस और कुछ नहीं। डेढ़ साल तक इसने काम किया था। इसके बाद लॉर्ड कॉर्नवालिस आता है। ये वही कॉर्नवालिस है जिसने अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में ब्रिटिश प्रतिनिधित्व किया था। कब हुआ था अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम? सत्रह सौ छिहत्तर में। वहां सेनापति के रूप में था ये। सप्तवर्षीय युद्ध यूरोप में हुआ था। सप्तवर्षीय युद्ध यूरोप में ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में हुआ था, वहां भी कॉर्नवालिस था। इसको अब भारत भेजा गया। क्योंकि इतने युद्धों को ये कर चुका था तो इसको बड़ा अनुभव था। इसको लगा कि सैनिक सेनापति का अधिकार होना चाहिए मेरे पास, सर्वोच्च सेनापति का। वहां लड़ गया संसद में कि भाई मैं नहीं जाऊंगा भारत। बोले क्यों नहीं जाओगे? बोले वहां के गवर्नर को दिया क्या आपने, मुझे सर्वोच्च सेनापति की भी पावर चाहिए।
आनन फानन में सत्रह सौ छियासी का अधिनियम पारित करना पड़ा वहां की संसद को। सत्रह सौ छियासी का अधिनियम है ना, सत्रह सौ इक्यासी, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट और सत्रह सौ छियासी का अधिनियम, वो अधिनियम सत्रह सौ छियासी का कॉर्नवालिस के कारण ही पारित करना पड़ा। और उस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल में ही सर्वोच्च सेनापति की शक्तियां निहित कर दी गई। जैसे ये काम हो गया खुश हो गया, बोला अब जाता हूं, है ना, मैं दो जगह पराजित होके आया हूं, अब यहां पे मैं पराजित नहीं होना चाहता हूं। और ये फाइनली भारत आता है सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे। आप लोग इसको आइडियल मत मानिए, क्यों माने? सिविल सेवा का जनक है ये, पहली बात तो ये सिविल सेना, इसी ने कलेक्टर्स का जो पद बना है आज के समय, जो डी एम की पोस्ट है वो यही शुरू करता है, यही बंदा कॉर्नवालिस की देन है, इसीलिए इसे सिविल सेवा का जनक बोलते हैं। ठीक है, इसने क्या किया, क्या क्या किए पहले समझते हैं इसके बारे में, एक एक चीजों को देखते हैं। सबसे पहली चीज सत्रह सौ छियासी में कलेक्टरों की नियुक्ति की, ठीक है। दूसरा चीज, कंपनी में कर्मचारियों की नियुक्ति योग्यता के आधार में की, ठीक है। अभी तक क्या हो रहा था, भाई भतीजावाद, बोले अब भाई भतीजावाद नहीं, योग्यता चलेगी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट, पुलिस व्यवस्था का जनक भी इसे कहा जाता है, इसी ने पुलिसिंग सिस्टम को पूरा, ठीक है, इसको सेना के लिए एक नियमित भर्ती प्रणाली बनाई कि सेना सेना को हमें लगातार समय समय पर भर्ती करते रहना है, तो उसके लिए एक सिस्टम पूरा क्रिएट किया। इसके अलावा इसने क्या किया, इसने क्या किया, एक स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की, परमानेंट सेटलमेंट की शुरुआत की इसने। परमानेंट सेटलमेंट क्या होता है, स्थायी बंदोबस्त क्या है? अब ये जमीन है, ये परमानेंटली मैं किसी को दे दूंगा, वो टैक्स कलेक्ट करता रहे, मुझे देता रहे, पहले इस जमीन को नीलामी करूंगा, उसे दे दूंगा, और लेकिन उसको बता दिया कि भाई टाइम से टैक्स देते रहना। एक नियम लेकर आया, सूर्यास्त का नियम, टाइम से टैक्स नहीं दोगे, सूर्य आज डेट लास्ट है, जैसे आज की लास्ट डेट है, तो आज की लास्ट डेट यानी सूर्यास्त आज जैसे ही होगा, यदि इस समय तक टैक्स नहीं आ गया तो तुम्हारा अधिकार नीलाम कर देंगे। सूर्यास्त का नियम भी लेकर आया। तो जमींदारी व्यवस्था, लेकिन जमींदारी व्यवस्था में इसकी मदद किसने की? इस समय एक पर्सन थे sir John Shore, sir John Shore और जेम्स ग्रांट, इन दोनों लोगों की मदद से इसने परमानेंट सेटलमेंट व्यवस्थित किया। समझ रहे हैं? ठीक, आगे बढ़ते हैं। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध इसी के समय हुआ, कॉर्नवालिस के समय, श्रीरंगपट्टनम की शक्ति हुई थी। सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस कोड लेकर आया। कॉर्नवालिस कोड कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक चीज है कॉर्नवालिस कोड। ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, कॉर्नवालिस कोड क्या है? कुछ नहीं, शक्तियों का पृथक्करण है। शक्तियों का पृथक्करण आप जानते हैं, न्यायिक शक्ति किसी और को दे दो, प्रशासनिक शक्ति किसी और को दे दो, विधायी शक्ति किसी और को दे दो, तीन अलग अलग बॉडी बन जाए। इसने क्या किया, पहले क्या होता था, कलेक्टर की बहुत पावर होती थी, कलेक्टर के अंदर ही न्यायिक पावर, न्यायाधीश भी कलेक्टर ही होता था। आज भी देखते हैं कलेक्टर के पास कुछ न्यायिक शक्तियां दी जाती है, लेकिन इसने क्या किया, कलेक्टर के न्यायिक शक्तियों को खत्म करके एक जज बना दिया, अलग से जज सिस्टम। यही न्यायिक सेवा का भी जनक कहा जाता है।
सिविल सेवा का जनक, न्यायिक सेवा का जनक, पुलिस सेवा का जनक, आर्मी को, बिल्कुल सब कुछ ये पूरा व्यवस्थित करके आया। तो इसने क्या किया, एक जिला न्यायाधीश का पद का सृजन किया, ठीक है, किसके तहत, सत्रह सौ तिहत्तर का जो एक्ट लेकर आया, कॉर्नवालिस कोड लेकर आया। चलो आगे बढ़ते हैं। इसने उच्च पदों, लेकिन एक बड़ा गड़बड़ कर दिया, हमारे रास्ते बंद कर दिया, उच्च पदों पर भारतीयों की नियुक्ति नहीं होगी, उच्च पदों पे नहीं, हम तो डी ग्रेड के लिए बने थे भाई, है ना, वही काम के लिए हमको रखा जाता था। अगला आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आया सर जॉन शोर। ये वही सर जॉन शोर है जो स्थायी बंदोबस्त में काम किया था, राजस्व मंत्री। नेक्स्ट, इसके समय क्या क्या काम हुए। सबसे पहले चीज सत्रह सौ तिहत्तर का चार्टर आया था, सत्रह सौ तिहत्तर का चार्टर आया था, चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, ठीक है। पहली चीज क्या है, इसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट की धारा के अनुसार इसने क्या किया, पिट्स इंडिया एक्ट में एक बात लिखी हुई थी, पिट्स इंडिया एक्ट में बात थी कि जो कंपनी है वो देसी रियासतों से ज्यादा उनको छेड़े ना, क्यों छेड़ना, अपना व्यापार करने के लिए व्यापार करने के लिए जा रहे हैं। लेकिन बाकी के लोगों ने छेड़ा, माने नहीं, कहीं मैसूर युद्ध कर रहे हैं, कहीं मराठा युद्ध कर रहे हैं, इस बंदे ने माना, है ना। इसने हस्तक्षेप की नीति का पालन किया, बोला कि मैं बिल्कुल मैं बिल्कुल पढ़ के आया हूं पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। तो इसने हस्तक्षेप की नीति का पालन किया, लेकिन इससे भी ना रहा गया। उसी समय अवध के नवाब की मृत्यु हो गई। अब अवध का नवाब मरे, बगल में ही शासक बैठा है, तो इसने हस्तक्षेप कर दिया, ठीक है। बोला कि भाई मैं राजा बनवा सकता हूं, किसी को कुछ चाहिए, कुछ लोगों ने हाथ खड़ा कर दिया, उन्हें बोला आओ इतना मुझे दे दो, मैं तुम्हें राजा बनवाता हूं, ठीक है। तो नवाब का, अवध का नवाब था यहाँ पे आसफुद्दौला, उसकी मृत्यु के बाद जो उत्तराधिकार का मुद्दा था इसने ही सुलटाया था। तो बोलता तो है कि मैंने हस्तक्षेप नहीं किया, लेकिन किया भी। नेक्स्ट अगला पर्सन लॉर्ड वेलेस्ली, एक महत्वपूर्ण पर्सन। अब देखो इतना जो मैंने सिनेरियो लिखा है इसमें कुछ कुछ लोग निकल के आएंगे सामने, जैसे कि ये आया लॉर्ड वेलेस्ली, इसको सौरभ गांगुली कहा जाता है। सौरभ गांगुली मतलब बंगाल टाइगर, है ना। इसका दूसरा नाम है बंगाल टाइगर। बंगाल टाइगर क्यों कहते हैं समझते हैं इसको। बंगाल टाइगर के नाम से इसको जाना जाता था वेलेस्ली को। इसके समय ही, अब इसकी नीति क्या थी, ये विस्तारवादी था, इसको इतने में पेट नहीं भरता था, इसको था कि पूरा भारत मेरा हो जाए, कंपनी का हो जाए, विस्तारवादी था, साम्राज्यवादी दृष्टिकोण का व्यक्तित्व था वेलेस्ली, ठीक है। तो इसको पूरे भारत को अपने महारानी को देना था, अपनी कंपनी को देना था, समझ रहे हैं कैसे दिया, तरीका क्या था। तीन तरीके अपनाए इसने। पहला तरीका अपनाया युद्ध, भाई जो नहीं देगा सीधा सीधा आके टक्कर, जो टक्कर में जीते उसका हो जाए। दूसरा तरीका सहायक संधि प्रणाली। तीसरा तरीका कुशासन का आरोप लगा करके। तीन तरीकों से इसने क्या किया, पूरे गेंद को अपने हाथ में ले लिया।
ठीक, अब कैसे हुआ, कैसे कैसे इसने किया। सबसे पहले युद्ध का तरीका, युद्ध में चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ गया। टीपू सुल्तान से बोला आ जाओ, तुम तो मानोगे नहीं, है ना, तो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ गया। उसी समय नेपोलियन बोनापार्ट, याद कीजिए सत्रह सौ निन्यानवे की घटना, विश्व इतिहास में मैंने पढ़ाया आप लोगों को। सत्रह सौ निन्यानवे वहां नेपोलियन का उदय हो रहा है। टीपू सुल्तान नेपोलियन से बहुत संपर्क करने लगा, इसको लगा इसको पकड़ो नहीं तो वो पकड़ लेगा, तो इन्होंने क्या किया, इसको पहले पकड़ा, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, ठीक है। इसको टीपू को यहाँ से निपटाया, इसकी मृत्यु हो जाती है टीपू की, और फिर सहायक संधि प्रणाली में मैसूर सम्मिलित हो जाता है। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध भी इसी समय हुआ, ठीक है। इसके बाद जो है विस्तारवादी, इसने क्या किया, अब काम क्या क्या है इसके। सहायक संधि प्रणाली, थोड़ा सा इसको समझते हैं, थोड़ा सा कम शब्दों में समझाना चाहूंगा। सहायक संधि प्रणाली कुछ नहीं थी। अंग्रेजों ने कहा आप क्यों परेशान हो रहे हैं, आप राजा हैं ना, राजा की तरह रहिए, सेना का पूरा भार, रक्षा का पूरा भार हमें दे दीजिए, हम आपकी रक्षा करेंगे, हम अपनी सेना आपके पास रख देते हैं, क्यों सेना खर्चा कर रहे हो, लेकिन सेना का खर्चा आप ही उठाओगे, सेना हमारी होगी, खर्चा आप उठाओगे, क्या दिक्कत है। हम आप पे आक्रमण नहीं करेंगे, आप हम पे भी मत कीजिएगा। आप किसी दूसरे से विदेशी संबंध क्यों बनाना चाहते हैं? यदि बनाना चाहते हैं तो एक बार पूछ के बनाइएगा, समझ रहे हैं। देशी रियासतों के पास गए, बोले कि एक संधि है, यदि कर लोगे तो हम आपके ऊपर आक्रमण नहीं करेंगे। राजाओं ने पूछा क्या है, बोला तीन काम करने हैं, पहला काम सेना हमारी रखनी है। बोला ठीक है, खर्चा तुम दोगे? बोला ये भी ठीक है। इसके बाद पूछा कि दूसरा काम करना है, एक अंग्रेज रेजिडेंट रखेंगे आपके पास, वो देख रेख करता रहेगा कि कहीं आप गड़बड़ तो नहीं कर रहे हैं। तीसरा से विदेशी संबंध हमारे पास रहेंगे। अब समझो, संप्रभुता बेच दी राजाओं ने। वो सोचे कि हमें क्या मतलब, बढ़िया मस्त रहेंगे मस्ती में, आग लगेगी बस्ती में। उन्होंने सेना वेना की टेंशन उनको दे दी और आसानी से जो है पूरा मामला, समझो कितना कितना बड़ा षड्यंत्र है, कितना आसानी से पूरा मामला जो है इन्होंने ले लिया। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? तो यहाँ पे ये थी सहायक संधि प्रणाली। अब देखो कौन कौन आगे आके खड़ा हो गया। हैदराबाद का निजाम बोला मैं भी, है ना, तो हैदराबाद का निजाम आया सत्रह सौ अंठानवे ए डी में, मैसूर आ गया, तंजौर आ गया, ठीक है। इसके बाद जो है अवध आ गया, पेशवा आ गए, भोसले आ गए, सिंधिया आ गए, उदयपुर आ गया, जयपुर आ गया, बूंदी आ गया, जोधपुर आ गया, मछेरी आ गया, भरतपुर आ गया। बचा कौन, है ना। सहायक संधि प्रणाली में इसने भारत के बड़े हिस्से को अप्रत्यक्ष रूप से अपने नियंत्रण में ले लिया। देखो अपनी सेना लगवा दी।
समझ रहे हैं कितनी बड़ी पॉलिसी होती है अपनी सेना। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं पे सहायक संधि प्रणाली बड़ी आसानी से समझ समझ गए मेरी बात को, बहुत कठिन नहीं है। इसमें एक क्रम पूछता है, देखो जो क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन को भी साथ साथ डिस्कस करता रहता हूँ। क्वेश्चन ये आता है कि जो मराठा संघ था, मराठा संघ में जो पेशिया थे, सिंधिया थे, होलकर थे, गायकवाड़ थे, ये सब कैसे कैसे टूटते रहे, बिखरते रहे और जुड़ते रहे। तो इसमें बड़ा आसान है। सबसे पहले पेशवा, फिर भोसले, फिर सिंधिया, ठीक है, ये तीनों के क्रम याद रखना, पेशवा, भोसले, सिंधिया। अठारह सौ दो में पेशवा, भोसले, फिर सिंधिया, बासीन की संधि हुई थी, उसके बाद मराठा संघ टूट गया था, ठीक है। मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, ये तो Master Video ऐसे ही पढ़ाया जाता है इसमें। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला बढ़ते हैं। इसने एक पर्सन है जिसका नाम है सिडनी ओवेन, उसने कहा कि भारत में अंग्रेजों के राज्य का ब्रिटिश साम्राज्य जो स्थापित करने का काम किया वेलेस्ली नहीं किया। देखो इसने एक पृष्ठभूमि तैयार कर दी, किसके लिए? दो पर्सन के लिए, एक हेस्टिंग के लिए, दूसरा डलहौजी के लिए। जो काम ये अधूरा छोड़ के जाएगा उसको पूरा करने का काम ये दोनों पर्सन करेंगे। अभी हेस्टिंग आने वाला है, इसके बाद डलहौजी आएगा, जो बची कुची कसर है वो डलहौजी पूरी करेगा, ठीक है। तो सहायक संधि प्रणाली इसकी सबसे इंपॉर्टेंट रही। इसके बाद जो है नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला फिर कॉर्नवालिस आ जाता है, कहता पिछली बार का कार्यकाल अच्छा रहा, इस बार फिर भेज दीजिए, है ना। इस बार आया तो स्वास्थ्य खराब हो गया। स्वास्थ्य खराब होते ही छह महीने के अंदर कहाँ निपट गया? उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में, अभी भी उसकी समाधि बनी हुई है, ठीक है। तो अठारह सौ पाँच में कॉर्नवालिस आया और स्वास्थ्य खराब होने के कारण से उसकी डेथ हो गई, खत्म हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, कॉर्नवालिस के बाद जॉर्ज बार्लो, ठीक है, जॉर्ज बार्लो गवर्नर जनरल बनता है, बंगाल का गवर्नर जनरल। अभी देखो बंगाल के गवर्नर जनरल चल रहे हैं, भारत का आएगा विलियम बेंटिंक से भारत का हो जाएगा, ठीक है। जो मैं सीक्वेंस लेके चल रहा हूं उसी से चलना है। जॉर्ज बार्लो ने हस्तक्षेप की नीति का पालन किया, पहली चीज। दूसरी बात, बेल्लोर में सैनिक विद्रोह हुआ था इसके समय में, ठीक है, और इस सैनिक विद्रोह में अनेक अंग्रेज सैनिक मारे भी गए थे। और विद्रोह शुरू क्यों हुआ था? शुरू इस बात को लिया था कि माथे में तिलक लगाएं कि ना लगाएं। इस मुद्दे को लेकर के बात इतनी बिगड़ गई कि बड़े स्तर का सैनिक विद्रोह, सैनिकों के बीच में विद्रोह हो गया तिलक लगाने के इशू को, ठीक है। जो यहाँ पर हिंदू सैनिक थे उन्होंने कहा हम तिलक लगाएंगे युद्ध में, उन्होंने कहा सैनिक नहीं लगाएंगे युद्ध में, हो गई आपसे में भिड़ गए, ठीक है। तो सैनिक विद्रोह हो गया, उसके कारण ये एक घटना बार्लो के समय में जानी जाती है। अगला है लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो दो आए हैं, पहला और दूसरा, ठीक है। एक मार्ले मिंटो याद आ रहा होगा आपके दिमाग में, उन्नीस सौ नौ का अधिनियम, वो मिंटो दूसरा है, ये पहला मिंटो है, ठीक है। तो पहले को समझते हैं। लॉर्ड मिंटो प्रथम, समयावधि अठारह सौ सात से अठारह सौ तेरह। इसके समय में क्या क्या हुआ, ये भी बोला कि मैं हस्तक्षेप नहीं करूंगा, ठीक है। लेकिन बुंदेलखंड और नागपुर में विद्रोह हुए, उनको इसने दबाया और रणजीत सिंह से अमृतसर की संधि की इसने। रणजीत सिंह से अमृतसर की संधि हुई अठारह सौ नौ में, और उस संधि का सिर्फ एक ही मामला मतलब था कि भैया सतलुज नदी के पार हम नहीं जाएंगे, सतलुज नदी के इधर आप मत आइएगा।
दोनों की रेखाएं सीमित हैं, हम तुम्हारे पास नहीं जाना चाहते, तुम हमारे पास मत आना, ठीक है। सतलुज नदी को अंग्रेजों और ब्रिटिश, पंजाब जो क्षेत्र था, पंजाब और जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र पूरा ब्रिटिश रणजीत सिंह के प्रशासन में आता था, तो आपस में ही उन्होंने डिवाइड कर लिया। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद मिंटो के बाद आता लॉर्ड हेस्टिंग, इसी का इंतजार था, ठीक है। यह उग्रवादी नीति को इसने पुनः प्रारंभ कर दिया, राजनीतिक श्रेष्ठता का विस्तार किया। इसी के समय में प्रथम पहले नेपाल को ले चले गए, बोले नेपाल को भी कैप्चर करना है। नेपाल से आज आपका जो ये उत्तराखंड वाला एरिया है ना, गढ़वाल वाला हिस्सा, ये सब नेपाल से छीना हुआ हिस्सा है, ठीक है। सुगौली की संधि हुई थी, सुगौली की संधि से ये जो गोरखालैंड का पूरा मुद्दा उठता है, ब्रिटिशर्स ने इन सब चीज, ब्रिटिशर्स ने किया क्या? आज जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध हमें पढ़ने पड़ रहे हैं, आज जो विश्व के भिन्न भिन्न देशों में जो विद्रोह हैं, दो पावर्स विश्व की, उन्नीसवीं सदी में ब्रिटेन और बीसवीं सदी में अमेरिका, इन दो पावर ने पूरे विश्व को अशांत कर दिया। यदि हम ये कहें तो किसी तरीके की गलती नहीं होगी। आप भारत में देखिए, आप लोगों ने श्रीलंका, भारत श्रीलंका संबंध पढ़ेंगे, तमिल ईलम का एक मुद्दा चल रहा है, है ना, तमिल ईलम चाहिए इनको। ये किसने किया? मॉरिशस में आप गिरमिटिया मजदूर छोड़ आए, आपने, आप म्यांमार में गए तो म्यांमार में बांग्लादेश वाले क्षेत्र से वहां पे रोहिंग्या मुसलमान छोड़ आए। आपने किया क्या? सबको मजदूर बना के एक स्थान से दूसरे स्थान ट्रांसफर किया। जब उनको लौटाने की बात हुई आप मुकर गए, हम नहीं लौटा के ले जाएंगे, और आज वो बेचारे प्रताड़ित हैं अपने क्षेत्रों में। यही काम यहाँ पे गोरखालैंड का मुद्दा हो चाहे जितना, तो नेपाल युद्ध हुआ किसके समय में? हेस्टिंग के समय में, उनसे अठारह चौदह से सोलह में। इस समय तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध भी हुआ था। इसी समय मराठा संघ को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया था। एक मूवी देखी होगी आपने, वीर, वीर मूवी में पिंडारी है ना, चित्तू, काशिम, चित्तू जो था बाद में उसको चीता खा गया, पिंडारियों का दमन कर दिया इसने, ठीक है। पिंडारी कौन थे? मराठों की सेना में काम करते थे। मराठों को जब चाहिए होती थी सेना तो पिंडारियों को फोन लगाते थे, बोलते भाई काम है, और पिंडारी आ जाते थे इनकी मदद के लिए। तो पिंडारियों का दमन भी लॉर्ड हेस्टिंग ने किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसने बहुत सारे काम किए। अगला काम क्या किया, इसके समय में ही, लॉर्ड हेस्टिंग के समय में ही मद्रास में गवर्नर था मुनरो, इसने मालाबार, कोयम्बटूर, डिंडीगुल में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की। देखो सबसे पहले शुरुआत हुई थी किसके पास से? रॉबर्ट क्लाइव के पास से। रॉबर्ट क्लाइव क्या कर रहा था? रॉबर्ट क्लाइव ने बोला टैक्स हम नहीं कलेक्ट करेंगे। उसने एक उप निजाम बना दिया, सिताब राय को बैठा दिया, मोहम्मद रजा खां को बैठा दिया, दो लोगों को बैठा दिया भाई टैक्स कलेक्ट करके हमारे पास भेजते जाना। वारेन हेस्टिंग आया, बोला हटाओ हम अपना रखेंगे, एक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बना दिया। लेकिन अब धीरे धीरे कॉर्नवालिस आया, उसने एक परमानेंट सेटलमेंट बनाया यानी स्थायी बंदोबस्त। इसके बाद आपका ये आया रैयतवाड़ी व्यवस्था। रैयतवाड़ी व्यवस्था क्या है? रैयतवाड़ी व्यवस्था कुछ नहीं, सबसे बेहतर है, लेकिन इसमें टैक्स की दर ज़्यादा थी। ये जमीन आपकी है, आप ही देंगे टैक्स बस। रैयत मतलब किसान, किसान यानी भूमि का मालिक ही टैक्स की अदायगी करेगा, इसे रैयतवाड़ी व्यवस्था कहते हैं। जमींदारी व्यवस्था कुछ नहीं है, एक मध्यस्थ के माध्यम से टैक्स वसूला जाएगा जिसको जमींदार कहेंगे। अंग्रेज डायरेक्ट भूमि के मालिक से, भूमि के मालिकाना हक एक व्यक्ति को दे दिया गया कि पूरे क्षेत्र के तुम जमींदार हो, टैक्स कलेक्ट करो हमें दो, इसे जमींदारी व्यवस्था कहते हैं। महलवाड़ी व्यवस्था क्या है? गांव के लोग, पूरे गांव में एक मुखिया होता था, मुखिया को कर्तव्य था कि पूरा टैक्स कलेक्ट करे दे, यानी टैक्स गांव देगा। ये तीन तरीके इन्होंने अपनाए टैक्स वसूलने के, इनको बोलते हैं भू राजस्व प्रणालियां। टैक्स वसूलने के तीन सिस्टम थे, लैंड टेन्योर सिस्टम, समझ रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर इसी के हेस्टिंग के समय में ही मद्रास में मुनरो, इसका बहुत रीड और मुनरो का नाम बहुत आता है, इन्होंने रैयतवाड़ी व्यवस्था शुरू की साउथ इंडिया वाले क्षेत्र में। नॉर्थ इंडिया में कॉर्नवालिस ने परमानेंट सेटलमेंट स्टार्ट कर दिया था। आगे बढ़ते हैं, इसी के समय प्रेस में बहुत सारे प्रतिबंध लगे थे, उसे इसने हटा लिया। भारत में पहले वर्नाकुलर समाचार पत्र समाचार दर्पण का प्रकाशन भी इसने कराया। वर्नाकुलर क्या मतलब होता है? भाषाई, देशीय, भारत का स्वदेशी, भारत की भाषाई भाषा में ये वर्नाकुलर समाचार पत्र का नाम है समाचार दर्पण, इसका प्रकाशन कराया गया। सड़कों तथा नहरों की मरम्मत कराई गई। पठानों के विद्रोह का दमन किया गया, इसमें मोहम्मद शाह और अमीर खान थे प्रमुख पिंडारी नेता। चलिए, इसमें पिंडारियों का जो दमन किया था, पिंडारी नेता वासिल मोहम्मद, करीम खान और चित्तू ऐसे थे ये, ठीक है। बाद में चित्तू को चित्ता, है ना, सच बोल रहा हूँ, चीता ही खाया था। आगे बढ़ते हैं, जॉन एडम्स, इसके बाद आता है आपका लॉर्ड हेस्टिंग के बाद जॉन एडम्स आता है। इसके समय बहुत कुछ ज़्यादा कुछ नहीं हुआ था, सिर्फ सात माह इसने काम किया था, इसलिए क्यों जाने इसे। सत्रह अठारह सौ तेईस में था ये। इसके बाद आता लॉर्ड एमहर्स्ट। लॉर्ड एमहर्स्ट के समय बहुत सारी घटनाएं हुई। पहले हुआ आंग्ल बर्मा युद्ध, आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ, यांदबू की संधि की गई अठारह सौ चौबीस से छब्बीस के बीच में, काफ़ी लंबा चला ये। इसके बाद पहला गवर्नर, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले क्या होता था, मुगल सम्राट था, है ना, और गवर्नर्स थे। मुगल सम्राट के पास जब एक गवर्नर जाते थे मिलने तो बराबरी का दर्जा नहीं होता था, his majesty वही होता था। लॉर्ड एमहर्स्ट पहला पर्सन है जब वो अकबर द्वितीय से जाकर के मिला, मुगल सम्राट अकबर द्वितीय से जाकर मिला, तो उसको बराबरी का दर्जा दिया गया, बराबरी के दर्जे के साथ मिला, ठीक है। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। तो पहला गवर्नर जो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय से अठारह सौ सत्ताईस में बराबरी के अधिकार से मिला। इसके बाद इसी के समय अठारह सौ चौबीस में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था, जिसमें भारतीय सैन्य टुकड़ी ने बर्मा जाने से इनकार कर दिया था। क्यों इनकार किया था?
क्योंकि उस समय जल हमारे लिए समुद्र देवता होते थे। जल के ऊपर हिंदू धर्म में मनाही थी कि समुद्र पार नहीं कर सकते, समुद्र का चीना चीरते हुए उसको पाप लगेगा। तो वो मतलब एक हमारी धार्मिक सोच थी और उस मनोवैज्ञानिकता के कारण जब इनको बोला गया कि बर्मा जाइए, वहां पर युद्ध चल रहा है, प्रथम आंग्लो बर्मा युद्ध, तो भारतीय सेना ने मना कर दिया। बैरकपुर, ये वही बैरकपुर है जहां पर मंगल पांडे है ना, अभी आगे चलेंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मैंने पिछले Master Video में बताई है, उसमें मैंने डिटेल से बताया था। हाँ, तो बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ जिसमें भारतीय टुकड़े ने बर्मा जाने से इंकार कर दिया। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पर्सन आता है। देखो एमहर्स्ट के बाद तुरंत बेंटिंग नहीं आता, विलियम बेंटिंग नहीं आता। इसके बाद थोड़ा सा अस्थायी रूप से एक पर्सन है जिसका नाम है विलियम बटरवर्थ बेली, थोड़े समय के लिए। जैसे गुलजारी लाल नंदा थे ना, नेहरू जी गए नंदा जी आए, शास्त्री जी गए फिर नंदा जी आए, नंदा जी को जानता कोई नहीं है, है ना। तो उसी तरीके से ये है, बीच बीच में इंटर किए हुए ताकि वैक्यूम क्रिएट नहीं हो, प्रशासन में वैक्यूम नहीं होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज। तो विलियम बट्स बेली थोड़े समय के लिए आया, फिर आ गया लॉर्ड विलियम बेंटिंग। बहुत काम किया इसने। इस बंदे के बारे में आपको थोड़ा जानना चाहिए, क्या क्या काम किए मैं क्रम से बताता हूँ। सबसे पहली चीज, इसी के समय अठारह सौ अट्ठाईस में आया था, ठीक है, अठारह सौ अट्ठाईस में आया, तब यहाँ पर ये बंगाल का गवर्नर ही था। आप ये भी कह सकते हो कि बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था। कौन था ये? बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. इसी के समय अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट आ गया। चार्टर एक्ट इसलिए आया क्योंकि भारत में अंग्रेजों का विस्तार बड़े स्तर पे हो रहा था। वो चाह रहे थे पूरे शासन प्रशासन का केंद्रीकरण कर दिया जाए, पावर एक व्यक्ति के हाथ में सौंप दी जाए, इसलिए इसको बना दिया गया भारत का गवर्नर जनरल। तो भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. ठीक है, चलो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में कुछ चीजें यहां पे समझना शुरू करते हैं। सबसे पहला काम बेंटिंक ने क्या किया, इसने चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस को बंगाल रेगुलेशन अधिनियम सत्रह के तहत सती प्रथा को अंत कर दिया। सती प्रथा एक बड़ी विडंबना थी, इसमें राजा राम मोहन रॉय की बड़ी भूमिका है। ठीक है, सती प्रथा खत्म किया, पहला काम तो इसने किया। दूसरा, इसने नरबलि को खत्म कर दिया। नरबलि, उड़ीसा में एक जनजाति थी, वो जनजाति नरबलि करती थी। नरबलि समझते हैं ना, जैसे हमें पकड़ लिया तो बस निपटा दिया, उनके लिए तो बस हुआ हो हो कोई देवी देवता उसके पास फिर बाकायदा वो काट देते थे। तो इन्होंने इसने नरबलि को भी खत्म कर दिया। दूसरा, शिशु हत्या पर भी प्रतिबंध लगा दिया। इसी के समय पे आप लोगों ने ठग साफ हिंदुस्तान देखी होगी, उसमें एक पर्सन रहता है आजाद। तो ठग साफ हिंदुस्तान में ठगी का अंत इसने किया। इसी के समय पे ठगी का अंत किया। उसके लिए एक पर्सन नियुक्त किया जिसका नाम था कर्नल स्लीमैन। कर्नल स्लीमैन ने उसको बोला कि आपका काम है इन ठगों को खत्म करना, और ठगी का खत्म इसी के समय में हुआ था। अब ये ठग्स कौन थे, एक बार मूवी देख लीजिएगा। तो यहाँ पर कर्नल स्लीमैन के सहित इन्होंने स्थानीय रियासतों की मदद से ठगी का खत्म कर दिया। ये ठग जो थे अवध, हैदराबाद और राजपूताना और बुंदेलखंड क्षेत्र में सक्रिय थे। ठीक है, इसके अलावा और क्या क्या चीजें हैं, इसने अगला काम किया, सरकारी नियुक्तियों में जो नस्लवाद हो रहा था, गोरों को पहले प्राथमिकता दी जाती थी, भारतीयों को दी ही नहीं जाती थी, तो नस्लवाद को बोला खत्म करना है। विचार दिया, किया कुछ नहीं, विचार देना ही बड़ी बात हुई। आगे इन्होंने कहा योग्यता के आधार पर ही सेवा दी जानी चाहिए। अगला काम इन्होंने क्या किया, इनके समय एक पर्सन आ गया, लॉर्ड मैकाले, महापुरुष बन गया था विधि सदस्य, ठीक है। उसी समय एक विवाद आया, आंग्लविद प्राच्यविद विवाद। आंग्लविद प्राच्यविद विवाद क्या है? आंग्लविद प्राच्यविद विचार दो विचारधाराओं का है। एक विचारधारा कहती है कि हमें भारतीय कल्चर को साथ में लेके चलना है अपनी नीतियों में। एक विचारधारा करती है इनको खत्म करो, इनका कल्चर है क्या, हम अपने कल्चर को उनके ऊपर थोप देते हैं। मैकाले क्या कहता था? मैकाले कहता था मुझे कुछ नहीं करना, मुझे प्रशासन में भारतीय रूप में चेहरा भारतीय होना चाहिए उनका, लेकिन उनके अंदर जो रक्त बह रहा हो अंग्रेजी हो। मुझे भारत में कुछ लोगों को प्रशासन के लिए अंग्रेजी शिक्षा पद्धति में तैयार करना है ताकि वो पूरे भारत पर शासन कर सके। बस वो ये चाहता था। आज भी वही लोग जिंदा हैं, आज भी उसी नस्ल के लोग जिंदा हैं जो अंग्रेजी को तवज्जो ज़्यादा देते हैं, है ना। आज भी कुछ लोग हैं, वो बना के चला गया है और इतनी जल्दी खत्म नहीं होगा। दो सौ साल चला है उसका प्रभाव, दो सौ साल बाद खत्म होगा। दो सौ साल बाद हमें समझ में आएगा कि हमारा कल्चर उनसे बेहतर है। दो सौ साल तक कल्चर क्योंकि एक बार मिल गया रक्त में, तो उसने कहा कि मुझे कुछ नहीं करना, एक बार ऊपर वाले वर्ग को मैं शिक्षित कर दूंगा, नीचे का वर्ग धीरे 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 शिक्षित होता रहेगा। समझ रहे हैं? टपकन का सिद्धांत इसने लगाया। फिलिस्ट्रेनी इसको बताएंगे आगे, मैं चर्चा करूंगा, ठीक है। तो इसने कुछ नहीं किया। अठारह सौ पैंतीस में मैकाले ने अंग्रेजी शिक्षा पद्धति लागू कर दी भारत में, भारतीय साहित्य को नगण्य बना दिया कि आपका साहित्य तो कुछ है ही नहीं, हमारे यहाँ पे चलिए, हमारी एक लाइब्रेरी का रखा हुआ, एक लाइब्रेरी के एक रैक की पुस्तक का जितना साहित्य है उतना आपका टोटल साहित्य आपके वेद पुराण में आया क्या? समझ रहे हैं? तो कहीं ना कहीं पे शिक्षा पद्धति अंग्रेजी लागू हो चुकी थी। अठारह सौ पैंतीस में कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज इसने बनाया बेंटिंग ने। इसके अलावा एक नया बंदोबस्त बंदोबस्त प्रारंभ किया, इसी का नाम है महलवाड़ी व्यवस्था। महलवाड़ी व्यवस्था किसके समय प्रारंभ हुई? लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय। और इसी समय इस योजना की देखरेख मार्टिन बर्ड कर रहा था। देखो अब तीन लोगों के नाम याद रखो, sir John Shore, James Guard स्थायी बंदोबस्त, थॉमस मुनरो रीड किसमें? रैयतवाड़ी व्यवस्था, मार्टिन बर्ड महलवाड़ी व्यवस्था। अलग अलग हैं तीनों पर्सन। देखो तीनों से क्वेश्चन पूछे गए हैं पी सी एस में, ठीक है, या यू पी एस सी में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। अगला है चार्ल्स मेटकाफ।
चार्ल्स मेटकाफ सितंबर अठारह सौ पैंतीस में इसके समय एक प्रेस एक्ट प्रेस एक्ट आया और इसने समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटा दिया, ठीक है। इसीलिए इसको बोला जाता है समाचार पत्रों का मुक्तिदाता। बहुत पूछता है आयोग, ये क्वेश्चन तो आता ही आता है। समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? सिंपल और आसान भाषा में चार्ल्स मेटकाफ, ठीक है। इसके बाद आता है स्टुअर्ट एल्फिंस्टन, ठीक है। ये बीमार था, जब इसको ऑफर किया गया कि भाई मेटकाफ साहब ना रहे अब आ जाओ आप, तो इसने कहा कि अस्वस्थ हूँ, मैं बीमार हूँ, मैं नहीं लूँगा ये पद। अस्वस्थता के कारण इसने अपने पद को अस्वीकार कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पर्सन आता लॉर्ड ऑकलैंड। ऑकलैंड के समय में क्या क्या हुआ? पहला हुआ प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ, ठीक है। दूसरा अठारह सौ उनतालीस में ऑकलैंड ने कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया। ये वही ग्रांड ट्रंक रोड है जो कि आज अभी नेशनल हाईवे टू के नाम से जानी जाती है। कलकत्ता से दिल्ली नेशनल एन एच टू है ना, है ना, वही ये शेरशाह सूरी ने इसी को बनाया था। तो इसने क्या किया, उसको मरम्मत करा दी। तो अठारह सौ उनतालीस में ऑकलैंड ने कलकत्ता से दिल्ली में ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया। नेक्स्ट अठारह सौ छत्तीस में अफगानिस्तान की समस्या का समाधान करने के लिए, अब देखो आज भारत नेपाल को महत्व दे रहा है, भूटान को महत्व दे रहा है, क्यों दे रहा है? ऊपर चाइना है, है ना। हमें बीच में एक ऐसा स्टेट चाहिए, मान लो आप हैं और आप हैं, दोनों के बीच में विवाद है, तो बीच में एक बंदा बैठा हो तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। या फिर ये भी प्रतिभाशाली हैं, ये भी प्रतिभाशाली हैं, दोनों अडिग हैं, इनको भी लगता है मैं भी महत्वाकांक्षी, ये भी महत्वाकांक्षी। भारत भी महत्वाकांक्षी देश है, देखिए हम भी नहीं किसी भी चीज में पीछे हटना चाहते। चाइना भी महत्वाकांक्षी देश है, ठीक है। तो हमें बीच में ऐसा देश चाहिए जिसे बोलते हैं बफर स्टेट। वैसे ही ऊपर रसिया था, रसिया महत्वाकांक्षी था, रसिया साम्राज्यवाद चाहता था, रसिया में क्रांति हो चुकी थी, रसियन चाहते थे, वहां का जार चाहता था कि धीरे धीरे वहां का विस्तार हो, ठीक है। नीचे था भारत, यहाँ पे ब्रिटिश थे, ये भी महत्वाकांक्षी थे। तो रसियन कहीं भारत ना आकर कैप्चर कर लें, इसलिए बीच में अफगानिस्तान एक बफर स्टेट के रूप में होना चाहिए था। अफगानिस्तान के मुद्दे को लेकर के यहाँ पर लगातार जद्दोजहद चलती रही और लॉर्ड ऑकलैंड ने अठारह सौ छत्तीस में अफगानिस्तान की समस्या के समाधान के लिए कंपनी के बीच में रणजीत सिंह उस समय थे सिंध वाले क्षेत्र में, कंपनी रणजीत सिंह और शाह शुजा तीनों के मध्य एक त्रिपक्षीय संधि कर ली। शाह शुजा अफगानिस्तान का शासक है। तीनों लोग एक साथ बैठे, बोले देखो रसिया को हमें इग्नोर करना, क्यों आपस में लड़े बढ़े, आप भी रहो हम भी रहो। ये अफगानिस्तान, ब्रिटिश कभी भी अफगानिस्तान में कब्जा चाहते ही नहीं थे, लेकिन ये भी नहीं चाहते थे कि यहाँ पर रसिया आकर के बैठ जाए, समझ रहे हैं, है ना, दोनों के हित थे इसमें। चलो आगे बात, ऑकलैंड हो गया, ऑकलैंड के बाद एलन बरो। एलन बरो थोड़ा सा बहुत क्वेश्चन पूछता है इससे, क्योंकि दास प्रथा को इसने समाप्त किया था। तो एलन बरो अगस्त उन्नीस सौ तैंतालीस में सिंध का ब्रिटिश प्रांत में विलय हो गया। अठारह सौ तैंतालीस में पांचवें नियम द्वारा दास प्रथा खत्म कर दी इसने। और क्या किया, अठारह सौ तैंतालीस में जनकोजी सिंधिया की मृत्यु के उपरांत इसने हस्तक्षेप किया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है लॉर्ड हार्डिंग प्रथम।
एलनबरो के बाद लॉर्ड हार्डिंग आया, गवर्नर जनरल, भारत का गवर्नर जनरल अठारह सौ चवालीस से अठारह सौ अड़तालीस। इसके समय प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ। रणजीत सिंह की मृत्यु हो चुकी थी और रणजीत सिंह की मृत्यु होते ही महज तीन साल के अंदर पूरा सिख साम्राज्य समट गया, खत्म हो गया। डलहौजी आके पूरा कैप्चर कर लेता है। तो हुआ क्या, प्रथम आंग्ल सिख हुआ अठारह सौ पैंतालीस छियालीस में। सिखों के साथ मार्च में लाहौर की संधि कर ली गई। इसने भी नरी नर बलि प्रथा पर रोक लगाई। उस समय जो नर बलि प्रथा कुछ क्षेत्रों में चल रही थी उसको भी हार्डिंग ने रोकने का कार्य किया। इसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट और क्या क्या किया इसने। इसने वे रियासतें, अब यहां पर सबसे महत्वाकांक्षी व्यक्ति आएगा हार्डिंग के बाद, जिसका नाम है लॉर्ड डलहौजी। ठीक, वेलेस्ली था, अब एक व्यक्ति तो और उभर के आया जिसका नाम था डलहौजी। इसने काम क्या किया, सबसे पहली बात साम्राज्यवादी था, ये भी चाहता था कि ब्रिटिश का खूब साम्राज्य हो जाए। विस्तारवादी था, विस्तार चाहता था। इसने तीन चार तरीके अपनाए। पहला तरीका अपनाया युद्ध। बोला युद्ध होगा यदि आप ब्रिटिश हुकूमत को नहीं मानेंगे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के झंडे को नहीं मानेंगे तो युद्ध करेंगे। कितने युद्ध किए अभी बताता हूं। दूसरा दूसरा तरीका था पेंशन समाप्त कर देना। जितने लोगों को पेंशनर बना के रख रहे थे बोले सबकी पेंशन खत्म करो। तीसरा और महत्वपूर्ण व्यपगत का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लेकर आया ये। क्या है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, दो मिनट में भी बताते हैं। नेक्स्ट अगला अगला था इसका एक तरीका था जिसको ना जिसका नाम था कुशासन का आरोप लगा करके। कुछ क्षेत्रों में कहा यहाँ तो शासन चल ही नहीं रहा, यहाँ तो कुशासन है, उसके माध्यम से भी इसने बहुत सारे क्षेत्रों को कैप्चर करना शुरू किया। ठीक है, अब क्या क्या है समझते चलते हैं। मैं एक बार क्रम से आपको समझाता जाता हूँ इसने क्या क्या किया। पहले एक बार व्यापगत समझते हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स है क्या। ठीक, आसान भाषा में समझाता हूं, समझने का प्रयास कीजिएगा। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कुछ नहीं, सिर्फ एक बात है। इसने क्या किया, उस समय सभी रियासतों को एक लिस्टिंग बनवाई और तीन को तीन तीन कैटेगरी में बांट दिया रियासतों को। पहली कैटेगरी पहली कैटेगरी में वो रियासतें रखी पहली कैटेगरी में वो रियासतें रखी जो अंग्रेजों के अधीन नहीं थी और ना ही अंग्रेजों को टैक्स देती थी। ठीक, पहली कैटेगरी में उन रियासतों को रखा जो ना तो अंग्रेजों के अधीन थी और ना ही अंग्रेजों को टैक्स देती थी, पहली कैटेगरी। दूसरी कैटेगरी, उन रियासतों को रखा जो मुगल सम्राट और पेशवा के अधीन थी, अंग्रेजों के अधीन नहीं थी, मुगल सम्राट और पेशवा के अधीन थी। ठीक है, पेशवा उस समय मराठा वही था, मराठा का प्रतिनिधित्व पेशवा कर रहा था। तीसरी कैटेगरी तीसरी कैटेगरी उन रियासतों को रखा जिनको अंग्रेजों ने डेवलप किया है, अंग्रेजों ने बनाया था, अंग्रेजी सनदों से बनी हुई थी। तीन कैटेगरी बनाई इसने। पहली कैटेगरी पहली कैटेगरी वो रियासत है जो ना तो अंग्रेजों के अंदर थी ना तो टैक्स देती थी। इनको बोला कि जब आपका पुत्र नहीं होगा तो गोद लेते समय पूछना पड़ेगा मुझसे, मैं अनुमति दूंगा भी नहीं भी दे सकता। डलहौजी का आज्ञा पत्र लेना पड़ेगा कि गोद आप ले सकते हो कि नहीं ले सकते। जैसे बाल गंगाधर राव, झांसी का मुद्दा आया। झांसी एक ऐसी रियासत थी जो ना तो अंग्रेजों के अधीन थी ना तो टैक्स देती थी। जब वहां पर बंग गंगाधर राव की मृत्यु हो गई, कोई पुत्र नहीं रहा, अब उत्तराधिकार में कौन बैठे, ठीक है। तो अंग्रेजों ने मना कर दिया कि हम नहीं मानते, ये पूरी रियासत हमारी है। लक्ष्मीबाई ने इसीलिए, है ना, उसके लिए, ठीक है। तो पहली वालों को बोल दिया कि हम बताएंगे, हमसे पूछ के करना, ठीक। दूसरी रियासत दूसरी है जो मुगल और उनके अधीन है, उनको बोलते हैं हम आज्ञा आपको दे देंगे, मतलब इनको हम ज़्यादा छेड़ेंगे नहीं, क्योंकि ये तो मुगल एक बड़ी सत्ताएं हैं, उनको शांत रहने का, न्यूट्रल रहने का काम किया इन्होंने, ठीक है। तीसरी जो अंग्रेजों ने डेवलप की थी, उनको बोला कि भाई उत्तराधिकार के मामले में आप कुछ ही नहीं कर सकते, हमारी मोनोपोली होगी, आपको तो कुछ भी अधिकार नहीं है, जैसे ही आपका राजा गया आपके पास वो नहीं है, सब हमारे पास आ जाए। जैसे सतारा, सतारा एक ऐसी रियासत थी जिसको अंग्रेजों ने डेवलप किया था, अंग्रेजों ने तुरंत उसे कैप्चर कर लिया, समझे। व्यापगत का सिद्धांत कुछ नहीं था, रियासतों को अपने उसमें मिलाने के लिए एक षड्यंत्र था। षड्यंत्र क्या था? तीन कैटेगरी में रियासतों को बांटा गया। पहली कैटेगरी जो टैक्स नहीं देते थे और अधीन भी नहीं थे, उनको बोला कि आपको मैं अनुमति दूंगा, पूछना पड़ेगा आपको, अनुमति दे दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो उत्तराधिकार का अधिनियम नहीं माना जाएगा। मतलब जो राजा पुत्र विहीन मर जाता है उसे दत्तक पुत्र लेने का अधिकार होगा कि नहीं होगा, नया राजा बनेगा कोई कि नहीं बनेगा, हम बताएंगे, ठीक है। ये था व्यापगत का सिद्धांत। ये तीन तरीकों में ही पूरा षड्यंत्र खेला डलहौजी ने। अब कैसे कैसे किसको किसको अपने कैप्चर में लिया, देखिए। सतारा को पहले, सतारा तीसरी कैटेगरी में था, इनके सनदों से बना था, इन्होंने डेवलप किया था, उसको बोला तुम तो आ ही जाओ, ठीक है। तो सत्रह सबसे पहले सतारा को इन्होंने कैप्चर किया। बरार क्षेत्र, बरार क्षेत्र था निजाम के पास, निजाम से बोला तुम क्या शासन कर रहे हो, यहाँ पे कुशासन मचा हुआ है, इसको लाया अपने पास। बरार क्षेत्र उस समय सबसे ज्यादा उपजाऊ क्षेत्र था, कृष्णा गोदावरी डेल्टा वाला क्षेत्र था। शायद आपको पता हो विजयनगर साम्राज्य जब तीन भागों में बटा, जब विखंडित हुआ तो कई भागों में बट गया, बरार, बीदर, है ना, गोलकुंडा, बीजापुर, ये सब कुछ वहाँ पे, आदिल शाही, इमाम शाही, है ना, ये सब चीज़ें मैं पढ़ा पढ़ाता हूँ, मेडिवल इंडिया का टॉपिक है, चलो अलग टॉपिक है। तो यहाँ पे हमारी बात हो रही है, कहाँ पर थे हम, व्यापगत के सिद्धांत पे। तो सबसे पहले सतारा को लिया, फिर बरार को कुशासन का के तहत ले लिया, इसके बाद जैतपुर, संभलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, झांसी को अठारह सौ तिरपन में अपने अंदर कैप्चर कर लिया, नागपुर, इसके बाद अवध के शासक को बुलाया। अवध के शासक हमारी यूपी की बात है, तो बड़े महापुरुष व्यक्ति बैठे हुए थे, बादिद अली शाह गद्दी पर, ठीक है। अंग्रेजी सेना किले पे घुस गई, और जब किले पे गई तो सारी सेना तो भाग गई, राजा साहब बैठे थे। क्यों बैठे थे? अंग्रेजी सेना ने पूछा कि साहब आप भागे नहीं, आपको मृत्यु का डर नहीं हो रहा? वो बोले जो मेरी जूती पहनाता है वो भाग गया, तो जब जूती पहनाएगा मुझे तब मैं भी भागूंगा। तो जूती वाला तो भाग गया था, वो हतप्रत रह गया कि यार ये है राजवाड़ी, बिना जूती के भागे नहीं। तो वाजिद अली शाह एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व, कुशासन का, उसी की पत्नी है बेगम हजरत महल, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ में सक्रिय हो जाएंगी, है ना। तो वाजिद अली शाह साहब जो हमारे हैं, अभी जब इंडिया गेट में छब्बीस जनवरी को भारत की झांकी दिखाई जा रही थी तो यूपी ने वाजिद अली शाह को बैठाया था आगे। क्यों बैठाया था पता नहीं, क्या इंस्पिरेशन मिलती है पता नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो वाजिद अली शाह अवध को अठारह सौ छप्पन में कुशासन का आरोप लगा करके इन्होंने खत्म कर दिया। नेक्स्ट अठारह सौ तिरपन में पहली रेल बंबई से थाने इसने ही चलवाई। अब इसने काम बहुत किए, ये ठीक है, बुरा आदमी था, अच्छी बात है, बुरा था ही, तभी तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, यही कारण था, इसी कारण अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई। इसने बहुत सारे ऐसे कारण दे दिए जिसने अठारह सौ सत्तावन क्रांति को जन्म दे दिया। पहला, अब इसने डेवलपमेंट क्या क्या कराया। पहला, पहली रेल बंबई से थाने चलाई। दूसरी कहां से कहां चली थी? ये तो वही बात हो गई कि चंद्रमा में पहला व्यक्ति कौन गया था, सबको पता। दूसरा, दूसरी ट्रेन चली आपकी अठारह सौ चौवन में कलकत्ता से रानीगंज, है ना। तो इसने रेलवे का डेवलपमेंट किया। रेलवे का डेवलपमेंट हमारे लिए नहीं किया था भाई, उनके पास पैसा बहुत था, इन्वेस्ट करना था कहीं ना कहीं पे। दूसरा, भारत में बहुत सारे तरीकों से और लूटने की प्रवृत्ति को बढ़ाने के लिए रेलवे का विकास, कम समय में बंदरगाह से माल जाएगा आएगा, कम समय में यातायात सुलभ हो जाएगा, तो लूटने के लिए किया था भैया, हमारे लिए नहीं किया था कि भारतीय आराम से बैठेंगे फर्स्ट क्लास में और एसी का मजा लेते हुए जाएंगे। वो तो फर्स्ट क्लास से धक्का मार के निकालते थे, कहाँ गए भाई, जनरल तक में जगह नहीं थी हमारे लिए। तो ये सिर्फ अपने लाभ के लिए था। कभी मैं ये मिथक जब पढ़ेंगे डिटेल से तब मैं समझाऊंगा इसको। तो कलकत्ता में पहली इन्होंने, सॉरी बंबई में थाने में पहली, लेकिन रेलवे के विकास ने भारतीय राष्ट्रवाद को जन्म दे दिया, ये भी सत्य बात है। यदि रेलवे नहीं होती तो शायद भारत आज़ाद होने में थोड़ा टाइम लग जाता। क्यों? सुलभ कर दिया यातायात ने, जल्दी जल्दी विचारों को पहुंचाना, न्यूज़पेपर पहुंचाना, बहुत सारे तरीके हो गए, ठीक है। तो रेलवे के विकास पहला किया। दूसरा काम इसने क्या किया, ग्रांड ट्रंक रोड जो कलकत्ता से पेशावर तक बनी थी उसको और विकसित कर दिया, ठीक है। इसके बाद इसने और क्या किया, अठारह सौ तिरपन में ही आगरा, कलकत्ता से आगरा के बीच टेलीग्राफ लाइन बना दी, ठीक है, तार का विकास किया। दूसरा, अठारह सौ चौवन में पी डब्ल्यू डी सार्वजनिक विभाग की स्थापना कर दी, सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की। अठारह सौ चौवन में पोस्ट ऑफिस एक्ट लेकर आए, जिसमें डाक टिकटों का प्रचलन किया ताकि बड़े स्तर पर लोग एक दूसरे को इनलैंड लेटर भेज सके, अंतर्देशीय पत्र, ठीक है, डाक टिकटों को इसने प्रचलित किया। अठारह सौ चौवन में शिक्षा पर वुड डिस्पैच लेकर आया। वुड डिस्पैच कुछ नहीं था, बहुत आसान भाषा में आपको वुड डिस्पैच समझाता हूं। वुड डिस्पैच से शिक्षा के क्षेत्र में कुछ नहीं था। देखो शिक्षा के जितने अधिनियम आए मैंने पिछले Master Video में समझाए हैं, उसमें कुछ नहीं, कहीं पर प्राथमिक शिक्षा को बल देना है, कहीं पर उच्च शिक्षा को बल देना है, कहीं पर उच्चतर को बल देना है और कहीं पर सरकारी नियंत्रण को बढ़ाना और घटाना है। वुड डिस्पैच से उच्च शिक्षा स्तर पर भी काम करना शुरू किया गया। इसके तहत शिक्षा के स्तर पर सरकारी व्यवस्था को, ठीक है, ये बहुत बड़ा माइलस्टोन माना जाता है शिक्षा के क्षेत्र में वुड डिस्पैच, ठीक है। आगे बंदरगाहों का आधुनिकीकरण किया ताकि बड़े स्तर पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो सके और तेजी से भारत को लूटा जा सके। इसके बाद अगली बात, इसने गंगा नहर का निर्माण कराया, गंगा नहर का निर्माण कराया। इसके अलावा और बहुत सारे काम इसने किया, जैसे कि टामस शिक्षा पद्धति का विस्तार किया अठारह सौ तिरपन में। टामस शिक्षा पद्धति कुछ नहीं है, देसी आधार पर शिक्षा देना, भारतीय संस्कृति की शिक्षा देना टामस शिक्षा पद्धति कहलाती है। ठीक है, आगे नेक्स्ट इसके आ जाता है एक बंदा, अब इसका भुक्तभोगी बनेगा कैनिंग। ये तो गया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इसके समय में। ठीक है, कैनिंग ने कहा था यदि सिंधिया साथ नहीं देते तो शायद अठारह सौ सत्तावन में ही अंग्रेजों को अपना बिस्तर गोल करना पड़ता। तो बिस्तर गोल करने से सिंधियों ने बचा लिया। जब रानी लक्ष्मीबाई ग्वालियर गई मदद लेने तो ग्वालियर के शासक ने मना कर दिया, अंग्रेजों के साथ हो गए। ठीक है, वो अलग बात है, बहुत सारे लोगों ने मना किया था, जमींदार वर्ग नहीं आया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सफल होती और काफी हद तक सफल भी रही, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ही भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का बिगुल फूक गया। ठीक है, मैं आज इंडियन नेशनल मूवमेंट पे भी इंटर करूंगा, पूरा तो नहीं कराऊंगा क्योंकि पूरा मेरे पास जगह नहीं थी, बाकी मैं आपको काफी हद तक बता दूंगा। तो अब चलते हैं लॉर्ड कैनिंग में अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ। ये कंपनी के अधीन अंतिम गवर्नर जनरल है। ठीक, लॉर्ड कैनिंग। क्यों? देखो अठारह सौ तिरपन का जो एक्ट आया था उसमें ब्रिटिश संसद ने एक बात लिख दी थी। क्या बात लिखी थी समझिएगा। ब्रिटिश संसद ने लिख दिया था कि कंपनी का शासन कभी भी खत्म किया जा सकता है, अठारह सौ तिरपन के एक्ट में। अब उन्हें मौके की तलाश थी, कैसे खत्म करें, कैसे खत्म करें। भाई भारत में इतना बड़ा एरिया एक प्राइवेट कंपनी चला रही है, क्यों क्राउन उसका शांत रहेगा। उनको लग रहा था कोई मौका मिले पूरी कंपनी को खत्म करें, शासन अपने अंडर में करें और सुख भोगें। भारत एक बहुत बड़ी उस समय संपत्ति थी इनके लिए, ब्रिटिश के लिए। तो मौका मिला अठारह सौ सत्तावन की कहानी, इस क्रांति ने मौका दे दिया। तिरपन में जो बात उन्होंने एक्ट में लिखी थी, तुरंत ही जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति खत्म हुई, विद्रोह को दबाया गया। अठारह सौ अंठावन में एक एक्ट आता है जिसका नाम होता है भारत शासन अधिनियम। उस अधिनियम के तहत कंपनी के शासन को खत्म करके ब्रिटिश क्राउन के शासन को, ठीक है, और भारत के गवर्नर जनरल को भारत का वायसराय और गवर्नर जनरल दोनों पदों के रूप में सृजित कर दिया जाता है। अब मैंने आपको क्लियर कर दिया है, वायसराय उसे तब कहते थे जब वो भारत के ब्रिटिश देशी रियासतों के पास जाता था, उन्हें महारानी का वार्तालाप बन के बैठता था। कब कहते थे उसे वायसराय? जब वो ब्रिटिश देशी रियासतों के पास जाता था तब वो वायसराय। और गवर्नर जनरल उसे कब कहते थे? जब वो ब्रिटिश क्षेत्रों पर जाकर के शासन करता था। ठीक है, पद एक ही है। तो अठारह सौ अंठावन से एक नए पद का सृजन नहीं हुआ, पद का नाम हो गया, एक नया नाम दिया गया पद को जिसका नाम था वायसराय।
ठीक है, कोई कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ ब्रिटिश सम्राट के अधीन भारत का पहला वायसराय था, ये पहली चीज। अठारह सौ सत्तावन का महत्वपूर्ण ऐतिहासिक क्रांति या विद्रोह, अब कुछ लोग इसे विद्रोह भी कहते हैं। भारत है, राजनीति तो होगी, है ना, एक ऐसा देश जो राजनीतियों का, तो यहाँ पे भी इसमें कुछ लोगों ने कहा एक क्रांति है, कुछ ने कहा विद्रोह है। विद्रोह एक नकारात्मक बात होती है कि आपने महज एक विद्रोह किया, क्रांति एक बड़ी बात होती है। क्रांति का मतलब क्या होता है? अमूल चूल परिवर्तन। अभी कुछ ऐसी घटना घटी कि पूरा सिस्टम चेंज, जैसे अमेरिका में अठारह सौ छिहत्तर में एक आवाज उठी, वैसे अमेरिका अठारह सौ छिहत्तर में आजाद हुआ था क्या? कहाँ हुआ था भाई? कितना हो गया था आजाद होते होते? बयासी में आजाद हुआ था अमेरिका। अठारह सौ सत्तावन में तो संग्राम चालू हो गया था, लेकिन बोल देते हैं अठारह सौ सत्तावन छिहत्तर की क्रांति। हमारे यहाँ भी बोला गया अगस्त क्रांति, उन्नीस सौ बयालीस को बोल दिया गया अगस्त क्रांति, लेकिन क्रांति इतना टाइम लगा दी कि उन्नीस सौ सैंतालीस हो गया, और क्रांति के कारण हम आजाद भी नहीं हुए। क्रांति क्या भारत छोड़ो, उसकी भूमिका थी लेकिन डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं था। बहुत सारे कारण है। प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटिश का कमजोर हो जाना, औपनिवेशिक शक्तियों का दबाव, इसके अलावा यूनाइटेड नेशन का बन जाना, इसके बाद भारत में ऐसी व्यवस्था, भारत में उग्र तरीके से आंदोलन भी शुरू हुए जिसमें नौसेना विद्रोह हो गया, उनकी रॉयल नेवी ने ही विद्रोह कर दिया, तब वो छोड़ के चले गए। इसलिए भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन कहते हैं, ना कि क्रांति। भारत की आज़ादी एक क्रांति का परिणाम नहीं थी, एक आंदोलन का परिणाम थी। आंदोलन एक सतत प्रक्रिया होता है, क्रमिक विकास होता है। अभी कुछ बदलाव हुआ, फिर कुछ होगा, फिर कुछ होगा, फिर कुछ होगा, फिर कुछ होगा। गांधीवादी तरीका, संघर्ष विराम संघर्ष, संघर्ष विराम संघर्ष, संघर्ष विराम संघर्ष इक्वल टू रिजल्ट। ठीक है, क्रांति हुई रिजल्ट, हुई रिजल्ट, हुई रिजल्ट। जैसे आपके अंदर भी क्रांति आ सकती है, है ना, रातों रात दिमाग खराब, तीन महीने में बॉडी बिल्डर, है ना। तो आप लोग चाहो तो क्रांति कर सकते हो अपनी ज़िंदगी में। जो आदत खराब लगे उसे बदल दो, लेकिन उसके लिए हठ योग चाहिए। पुरानी आदतें भी तो पीछे पड़ी रहती हैं। चलो अलग बात। तो अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इसी के समय में हुई। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन एडी को महारानी विक्टोरिया की घोषणा पत्र के द्वारा कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, इसके बाद यहाँ का साम्राज्य क्राउन के अधीन हो गया। भारतीय सैनिकों की संख्या दो लाख चालीस हजार से घटाकर एक लाख चालीस हजार कर दी गई। ठीक है, भारत को अब देखो अठारह सौ सत्तावन क्रांति में चूंकि भारतीय सैनिक ज्यादा थे, सोचा इन्हें कम करो भाई, है ना, ये गड़बड़ कर रहे हैं। एक लाख सैनिकों को तुरंत तुरंत बेरोजगारी बढ़ा दी इसने तो, है ना, तो एक लाख सैनिकों की संख्या इसने कम कर दी। दूसरा, अंग्रेज सैनिकों की संख्या बढ़ा दी। चालीस हजार अंग्रेज सैनिक होते थे, उनकी संख्या पैंसठ हजार कर दी। ठीक है, जरूरी भी था उनके लिए, हमारे लिए तो नहीं। अठारह सौ पैंसठ में इन्होंने क्या किया, भारतीयों से तोप खाने का अधिकार, भारतीय सैनिकों से कहा तोप खाना आप नहीं चलाओगे, तोप खाना में अंग्रेजी बैठेंगे, तो तोप खाने का अधिकार भी छीन लिया इन्होंने। नेक्स्ट आगे क्या किया, इंडियन हाईकोर्ट एक्ट इसी के समय आया, लॉर्ड कैनिंग के समय अठारह सौ इकसठ में तीन हाईकोर्ट की स्थापना हुई, बंबई हाईकोर्ट, कलकत्ता हाईकोर्ट और मद्रास हाईकोर्ट। तीन हाईकोर्ट हमारे इसी समय में आए। हाईकोर्ट मतलब उच्च न्यायालय, ठीक है। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन ईश्वर चंद विद्यासागर के प्रयासों से पारित हुआ और विधवा पुनर्विवाह को भारत में लीगल घोषित कर दिया गया। एक पृथक पुलिस विभाग, एक वन विभाग की स्थापना भी इसने की। इसके समय में ही अठारह सौ इकसठ का क्या आया था, भारत शासन अधिनियम आया था, भारत परिषद अधिनियम आया था, जिसके तहत पोर्टफोलियो सिस्टम, मंत्री परिषदीय मंत्रिमंडलीय व्यवस्था की शुरुआत हुई। यानी कि वित्त मंत्रालय अलग, विदेश मंत्रालय अलग, रक्षा मंत्रालय अलग, यानी इसने क्या किया, विभागों को बांटना शुरू कर दिया, एक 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 डिपार्टमेंट दे देता था। तो पोर्टफोलियो सिस्टम भी कैनिंग के समय ही शुरू हुई थी, ठीक है। मंत्रिमंडलीय व्यवस्था जिसे कहते हैं, मंत्रिमंडल में बहुत सारे मंत्री हैं, उनको अलग अलग उनके डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है। विभागीय व्यवस्था की शुरुआत भी इसी ने की थी। चलो ये हो गया आपका लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग के बाद नेक्स्ट पर्सन आता लॉर्ड एल्गिन, अठारह सौ बासठ से अठारह सौ तिरसठ। इसी समय बहाबी आंदोलन हुआ था, ठीक है, मुस्लिम धर्म में बहाबी आंदोलन मैंने पिछले Master Video में बताया, एक बार देख लीजिएगा। बहाबी आंदोलन का दमन। इसके बाद अठारह सौ तिरसठ में पंजाब में इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। आगे फिर दो आ जाते हैं, वही गुलजारी लाल नंदा, दो गुलजारी लाल नंदा है यहाँ पे, एक रॉबर्ट नेपियर आया स्थानापन्न और दूसरा टी डेनिसन आया, ये भी कुछ समय के लिए। दो छोटे छोटे गवर्नर जनरल आते हैं। इसके बाद आता है sir John Lawrence. Sir John Lawrence आता है अठारह सौ तिरसठ से अठारह सौ अड़सठ तक। इसी से हम आंग्ल भूटान, भूटान को भी नहीं छोड़ते, पहले नेपाल फिर भूटान से भी लड़ाई चालू कर दी, आंग्ल भूटान युद्ध हुआ। इसके बाद इन्होंने उड़ीसा तथा बुंदेलखंड में राजपूतानों को यहाँ पर बहुत बड़े स्तर पर भूखा एक अकाल आया। अकाल आने के कारण से बहुत सारे आयोग बने जिनको बोलते हैं फेमाइन कमीशंस, जैसे अकाल आयोग। एक अकाल आयोग इसने कैंपबेल हेनरी के नेतृत्व में बनाया। अठारह सौ पैंसठ में भारत या यूरोप के बीच प्रथम सामुद्रिक टेलीग्राम सेवा को इसने शुरू कर दिया। बड़े स्तर पर रेलवे का विकास चालू किया, बड़े स्तर पर नहरों का विकास चालू किया, रेलवे को अंतर्राष्ट्रीय सामुद्रिक सेवा को अंतर्राष्ट्रीय बनाने का प्रयास किया। इसी समय टेलीग्राफ को अंतर्राष्ट्रीय बनाने का प्रयास किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी काम सर जॉन लॉरेंस ने किया। अब अगला व्यक्ति लॉर्ड मेयो। कोई बताएगा लॉर्ड मेयो कौन था? कौन था लॉर्ड मेयो? महारानी विक्टोरिया के पुत्र थे। अपने बच्चे को ही भेज दिया भारत में शासन करने।
ठीक है, ये क्वेश्चन भी बना है और इसको ध्यान रखिएगा। अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ बहत्तर तक लॉर्ड मेयो भारत में रहे और यहीं निपट भी जाते हैं, खर्च हो जाते हैं। ठीक है, कहाँ पर? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक अफगान द्वारा चाकू मार के हत्या कर दी जाती है, खत्म। ठीक है, तो लॉर्ड मेयो महारानी विक्टोरिया के पुत्र थे। वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति की शुरुआत की इन्होंने। इन्होंने बहुत सारे काम किए। पहला काम किया बजट घाटे को कम करने का काम किया, बजटी घाटे को कम करने का काम किया, आयकर की दरों को बढ़ाया, टैक्स कलेक्शन को बढ़ाया। ठीक है, एक परसेंट टैक्स कलेक्शन एक परसेंट से दो दशमलव पाँच प्रतिशत कर दिया। इसके बाद भारत में सांख्यिकी बोर्ड की स्थापना की। इसके बाद अठारह सौ सत्तर में पहली बार ग्रामीण बोर्ड स्थापित करने के कदम उठाए। इसके बाद जो है सिंचाई के लिए गंगा नहर का निर्माण किया। इसके बाद शारदा नहर का निर्माण किया। रेलवे विभाग का सरकारीकरण किया। जैसे बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था ना अठारह उन्नीस सौ उनहत्तर में, वैसे इसने रेलवे को प्राइवेट से पब्लिक कर दिया। ठीक है, गवर्नमेंट के कैप्चर में ले लिया। रेलवे विभाग का सरकारीकरण लॉर्ड मेयो ने किया। अठारह सौ बहत्तर में प्रायोगिक तौर पर प्रथम जनगणना भी इसी के समय पे हुई। सेंसस पढ़ते हैं ना, तो पहली प्रायोगिक जनगणना लॉर्ड मेयो के टाइम पीरियड पे हुई, लेकिन फिर बाद में रिपिन के टाइम में वो कंटिन्यूअस हो जाती है, दस साल बाद दस साल बाद अभी भी चल रही है। ठीक है, इसके बाद अठारह सौ बहत्तर में अफगान द्वारा अंडमान निकोबार में चाकू मारकर हत्या कर दी गई। ठीक है, और इसके बाद दो गुलजारी लाल नंदा, पहला कौन है? जॉन स्ट्रेची, ठीक है, अठारह सौ बहत्तर में। दूसरा है लॉर्ड नेपियर। मैंने इसलिए लिए कि क्रम नहीं टूटना चाहिए, जो भी इंटू पिंटू आ रहे हैं सबको पढ़ना है। ठीक है, तो बीच बीच के भी मैंने सारे छोड़े नहीं है। इसके बाद आता लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक, ठीक, इसके बाद अगला मेयो के बाद, मेयो तो यहीं निपट गए, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर। इसके समय पंजाब सिख धर्म में एक आंदोलन था, सिख धर्म सुधार को लेकर के कूका आंदोलन, तो कूका आंदोलन इसी समय था। इसी समय प्रिंस ऑफ वेल्स भारत आ गए, बोले भारत जाना है, इनका नाम था किंग एडवर्ड सप्तम, भारत आए। ठीक है, अफगानिस्तान के संदर्भ में लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक ने हस्तक्षेप की नीति अपनाई। इसने क्या किया, अफगानी शेर अली को रूसी भय से अंग्रेजी संरक्षण की मांग की, लेकिन उसने बोला भाई हमसे मतलब नहीं है, अपना अपना देख लो। ठीक है, रूस तुम्हें क्या कर रहा है मुझसे मतलब नहीं है। ठीक है, तो शेर अली ने इससे प्रस्ताव रखा था कि भाई हमारा सहयोग करो, उसने कहा जो भी होगा देखा जाएगा। नेक्स्ट, इसके अलावा इसको इसी कारण से हटा भी दिया गया। ब्रिटिशर्स को अच्छा नहीं लगा इसकी ये बात, क्योंकि ये अपनी पॉलिसी खेल रहा था। अंग्रेज चाहते थे कि अफगानिस्तान पे ब्रिटिशर्स का कब्जा हो, जो कि ये इसके कारण इसको यहाँ से त्यागपत्र भी दे दिया। अगला है लॉर्ड लिटन, एक और व्यक्ति उभर के आया। ठीक है, ये भी खतरनाक व्यक्ति है। अब ये क्यों खतरनाक है समझते हैं। पहली बात तो बहुत पढ़ा लिखा आदमी है, पढ़े लिखे आदमी ज़्यादा खतरनाक होते हैं। ठीक है, ये उपन्यासकार था, निबंध लेखक था, साहित्यकार था, इसके लिए इसको बोलते हैं ओवेन मेरेडिथ, यूरोप का ओवेन मेरेडिथ भी कहा जाता है इसको, लॉर्ड लिटन को। ये क्वेश्चन भी पूछा गया, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो इसको ओवेन मेरेडिथ एक बड़े साहित्यकार हैं, उन्हीं के नाम पे इसको भी नाम दिया गया है। इसने मुक्त व्यापार को प्रोत्साहन दिया। मुक्त व्यापार समझते हैं ना, फ्री ट्रेड आपको I R में खूब पढ़ाया गया है। इसने क्या किया, कपास को यहाँ से बोला, कपास तो यहाँ होती थी, वहाँ से तो पक माल आता था, कपास बोला खूब ले जाओ ले जाओ, फ्री ट्रेड, कोई टैक्स नहीं, कोई टैक्स नहीं, ठीक है। जो भारत से जो चीज़ें आयात होती थी उनको टैक्स फ्री करना शुरू कर दिया। तो कपास पे इसने कपास को क्या कर दिया, टैक्स फ्री कर दिया, पहली चीज़ तो ये। इसके अलावा और भी बहुत सारे काम किए, बहुत सारे उनतीस वस्तुओं से आयात कर हटा लिया इसने, उनतीस वस्तुओं से आयात कर हटा लिए। इसके बाद अठारह सौ छिहत्तर अठहत्तर में बम्बई में मद्रास, हैदराबाद, पंजाब, मध्य भारत में एक अकाल पड़ा। इसके समय एक बड़े स्तर का अकाल पड़ा। जब अकाल पड़ा तो ये व्यस्त थे, कहाँ व्यस्त थे? शाही दरबार। इन्हीं के टाइम पे दिल्ली दरबार की स्थापना हुई थी। दिल्ली दरबार हुआ था ये महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि देने की, ठीक है। एक जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि देने के लिए दिल्ली दरबार मंगाया गया, बनाया गया। इसके बाद इन्होंने क्या किया, मीडिया ने काफ़ी इनको ब्लेमिंग करनी चालू कर दी। मीडिया को बोला बंद करो इनको, सब सब बंद करो, इनके लाइसेंस खत्म करो। और उन्नीस सौ अठहत्तर में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का भय इतना था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट क्या है? जो अंग्रेजी अखबार नहीं है, जो अंग्रेजी अखबार नहीं है उनको रातों रात बंद कर दो, उनका लाइसेंस खत्म कर दो। रातों रात आधे अखबार, कल तक तो हमने हिंदी में पढ़ा, अगले दिन आया इंग्लिश में आ गया, समझ रहे हैं। अमृत बाजार पत्रिका हिंदी में छपती थी, रातों रात वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के डर से इंग्लिश में बदल गई। ईश्वर चंद्र विद्यासागर का एक अखबार आता था सोम प्रकाश, बंद हो गया, ठीक है। तो बहुत सारे जो क्रांतिकारी गतिविधियों में अखबार लगे हुए थे, जो भारतीय राष्ट्रवाद को बढ़ावा दे रहे थे, उनको खत्म करने के लिए भाषाई या हिंदी भाषाई या क्षेत्रीय अखबार या देसी भाषाओं के अखबार, उनको रोकने के लिए वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया, ठीक। समाचार पत्रों पर कठोर प्रतिबंध लगा दिए गए। इसके अलावा एक काम और किया, भारतीय शस्त्र लाइसेंस अधिनियम लेकर आया कि कोई भी भारतीय बंदूक रखेगा लेकिन लाइसेंस लेना पड़ेगा, बिना लाइसेंस ही नहीं। लेकिन बिहार के लोग मानने वाले हैं क्या? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध इसी के समय हुआ, ठीक है। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ उन्यासी में, और इसी समय गड्डमक की संधि हुई थी अफगानियों के साथ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। जैसे ही लिटन गया, कहते हैं ना, एक जब रावण आता तो राम भी आता, रिपिन आ गया, ठीक है। आदर्शवादी, अच्छा अच्छा गवर्नर जनरल का नाम यदि आप याद रखना चाहते हैं तो रिपिन का रख लीजिए। रिपिन, लिटन डराएगा, ये नहीं डराएगा। अठारह सौ अस्सी से चौरासी में आया, ये एक उदार वायसराय था। अठारह सौ बयासी में इसने पहली काम वर्षा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को खत्म कर दिया। पहला काम तो ये किया कि ये प्रेस एक्ट ठीक नहीं है। इसके बाद दूसरा, इसने अठारह मई अठारह सौ बयासी को स्थानीय सुशासन संबंधी एक कानून बनाया, इसीलिए इसको स्थानीय सुशासन का जनक कहा जाता है।
ठीक है, स्थानीय सुशासन का जनक क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि इसने स्थानीय सुशासन के लिए नगर पंचायतों को फंडिंग होनी चाहिए, नगर पंचायतें होनी चाहिए, ग्रामीण स्तर पर छोटी छोटी स्थानीय निकाय होने चाहिए, उनका काम इसने किया। अगला काम अठारह सौ इक्यासी में पहली जनगणना इसी के समय हुआ। फैक्ट्री एक्ट लेकर आया। फैक्ट्री एक्ट में बच्चों को इतने घंटे काम करना है, इतने से इतने उम्र के बच्चे यहाँ पर काम नहीं करेंगे, महिलाओं को इतने काम करना है, नौ घंटे से ज़्यादा महिलाएं काम नहीं करेंगे, ऐसे रूल फैक्ट्री एक्ट में लगाया। इसके बाद इसी के समय एक शिक्षा आयोग आया था हंटर के नाम से, हंटर कमीशन बोलते हैं। तो एक हंटर कमीशन बाद में आएगा, वो हंटर कमीशन है जलियांवाला बाग हत्याकांड, उसके बाद एक हंटर कमीशन आएगा। ये ये शिक्षा का हंटर कमीशन है, हंटर एक आदमी का नाम है, ठीक है। तो हंटर कमीशन शिक्षा के लिए ये लेकर आया। इसके समय एक बड़ी समस्या पैदा हो गई, इल्बर्ट विधेयक। कोई बताएगा क्या है?
जी सर।
बताइए।
सर, इल्बर्ट विधेयक में ये था कि जो पहले यूरोपीय जो जिन पे यूरोप यूरोपीय जो थे उन पर मुकदमा चलता था, उनकी सिर्फ सुनवाई यूरोपीय न्यायाधीश ही करते थे, लेकिन इल्बर्ट बिल के माध्यम से कहा कि अब उनकी सुनवाई भारतीय न्यायाधीश भी करेंगे।
सिंपल और आसान, बहुत बढ़िया। इल्बर्ट बिल कुछ नहीं, बस इतना था कि भारतीय न्यायाधीशों को भी बराबरी का दर्जा दिया जाना था। अभी तक बराबरी नहीं होती थी। यूरोपीय यदि कोई पकड़ा गया, उसके ऊपर यदि केस चलेगा तो सुनवाई सिर्फ यूरोपीय न्यायाधीश ही करेगा। भारतीयों को योग्य नहीं समझते थे, बेइज्जती समझते थे कि हमारे ऊपर निर्णय सुनाओगे, उसको खत्म करने के लिए इल्बर्ट विधेयक आया। लेकिन यूरोपियों ने भारत में विद्रोह कर दिया कि ये अधिकार आप नहीं दे सकते, भारतीयों का हम न्याय नहीं सुनेंगे, ये न्याय कहाँ से जाने, इनको क्या पता न्याय के बारे में। तो इस मुद्दे को लेकर के बाद में ये बिल वापस भी लेना पड़ा, बाद में इल्बर्ट विधेयक बिल खत्म हो गया। लेकिन इस मुद्दे ने भारतीयों के अंदर राष्ट्रवाद को जन्म दे दिया। भारतीयों को समझ में आ गया कि हमें कुछ नहीं देने वाले, हमें उच्च पदों तक नहीं पहुंचाने वाले, हमें अभी भी तुच्छ समझते हैं, ठीक है, इंडियंस एंड डॉग्स, है ना, बस वही कंडीशन ये समझ। तो यहाँ से एक बहुत बड़ा रिवोल्यूशन में आगे जब इंडियन नेशनल मूवमेंट में जाऊंगा तो मैं जोड़ने का प्रयास करूंगा, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? ज़्यादा बोरियत तो नहीं हो रही? जिसको बोर लगे लंबी गहरी सांस लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लॉर्ड रिपिन, लॉर्ड रिपिन यह समयावधि थी अठारह सौ अस्सी से अठारह सौ चौरासी। अगला चलते लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन जो है अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी, ठीक है, लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल है। डफरिन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है। इस समय तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध होता है, बर्मा पराजित हो जाता है, भारत में हिस्सा बन जाता है। इसके बाद बंगाल टेनेसी एक्ट यहीं पर आया, अवध टेनेसी एक्ट आया, पंजाब टेनेसी एक्ट आया, बहुत सारे टेनेसी एक्ट पारित किए गए। यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एक महत्वपूर्ण पक्ष है। अब यदि आप Indian national movement by Bipin Chandra पढ़ें तो वहाँ पे एक स्टोरी दी गई है।
कि कोई तिब्बत क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण साधु रहते थे, ये उनको सपना आया, उसने इसको बताया कि भैया भारत में बहुत जल्द कुछ गड़बड़ होने वाला है, एक सेफ्टी वॉल्व बना लो, है ना, एक बीच में ऐसा संस्था ढूंढ लो जो आपको डायरेक्ट इफेक्ट ना कर सके। तो वैसे इनका उद्देश्य जो था, डफरिन का उद्देश्य ये नहीं था कि कांग्रेस भारतीयों के लिए एक बड़ा मंच बना के दे दिया गया, ये तो उद्देश्य इनका ये था कि अपने लिए एक व्यवस्था बना लें ताकि क्वेश्चन मार्क हमारे ऊपर ना किया जाए, क्वेश्चन मार्क उसके ऊपर किया जाए। जवाबदेह संस्था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वो बहुत सारे विचार हैं। सेफ्टी वाल्व का सिद्धांत अभी आगे मैं समझाऊंगा, लाला लाजपत राय ने दिया था इसको, तो देखेंगे आगे, ठीक है। तो इसके समय में कांग्रेस बनी, अभी जब कांग्रेस पे आएंगे तो फिर उसको पकड़ेंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है लॉर्ड लैंसडाउन। ये भी साम्राज्यवादी प्रवृत्ति का था। इसने भारत अफगान, अब इसी के समय में ही डूरंड नामक एक व्यक्ति थे जो भारत अफगानिस्तान के मध्य डूरंड रेखा खींच लिए। डूरंड रेखा सुना है? किसके किसके मध्य है? भारत पाकिस्तान के मध्य। लेकिन पाकिस्तान तो अभी था ही नहीं, है ना। तो भारत और अफगानिस्तान के मध्य डूरंड रेखा निर्धारित लैंसडाउन के समय हुई थी। दूसरा काम, मणिपुर में विद्रोह का इसने दमन किया। इसके बाद इसी के समय दूसरा फैक्ट्री एक्ट भी आया था और स्त्रियों को ग्यारह घंटे अधिकतम काम करने की अवधि को निर्धारित किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट पर्सन आता है लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय लॉर्ड एल्गिन द्वितीय के समय इसने एक बहुत, इसका सेंटेंस याद रखिएगा, इसने कहा भारत को तलवार की नोक पर जीता गया है और इसकी रक्षा तलवार के दम पे ही की जाएगी। इसका बड़ा फेमस कथन है, तो अपनी मनसा बता रहा है, है ना। जैसे हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं अभी तो ये पायलट प्रोजेक्ट है, है ना, तो वैसे ही है। ये कह रहा है भारत तलवार के बल पर जीता गया है और इसकी इसकी तलवार के बल पर ही रक्षा की जाएगी। अब आगे इसके समय में एक अकाल आया अठारह सौ पंचानवे, बड़े स्तर का अकाल आया जिसके लिए कमीशन बना जिसका नाम था लॉयल कमीशन। देखो फ्रेमाइन कमीशन पूछे जाते हैं, अकाल आयोग पूछे जरूर जाते हैं, अकाल आयोग हमें सारे याद होने चाहिए, ठीक है। इस वीडियो को रिमाइंड करके दो बार तीन बार सुनना है जब मैं इसको, है ना, पब्लिश होने के बाद। तो नेक्स्ट आगे आना है यहाँ पर अकाल आयोग, तो यहाँ पे लॉयल कमीशन नियुक्त हुआ। नेक्स्ट इसने अफरीदी समस्याओं का समाधान किया। इसी समय पर अंग्रेजों और रूस के बीच में एक संधि हो गई और उन्होंने कहा भाई ऑक्सस नदी के क्षेत्र का इस पार का हिस्सा हमारा और उस पार का आपका, ना उधर आप आओ इधर आना, ना हम उधर जाएंगे, ठीक है। तो इसी के समय पे ही लॉर्ड एल्गिन द्वितीय के समय पे ही आंग्ल रूसी समझौते पर हस्ताक्षर भी हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट आता है, फिर एक आदमी उभर के आ गया, लॉर्ड कर्जन। सब जानते हैं इसको, कौन नहीं जानता? उन अठारह सौ निन्यानवे में उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है, ये अवधि थी, काफ़ी लंबा रहा, छः साल तक रहा। इसके इसने भी बहुत काम किया, जैसे कि डलहौजी ने काम किया ना, वैसे कर्जन ने भी काम किए। कुछ बुरी काम भी किए, कुछ अच्छे भी किए। लोग बुरे के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं, आज मैं अच्छे के लिए भी इसके बताता हूँ, बहुत बढ़िया काम किए। पहला काम इसने क्या किया, उन्नीस सौ दो में टॉमस रैली की अध्यक्षता में एक शिक्षा समिति बनाई और उन्नीस सौ चार में विश्वविद्यालय एक्ट पारित किया।
बहुत इंपॉर्टेंट है इसका रोल, ठीक है। आपको देखना हो तो पिछले Master Video मिलेगा। इससे विश्वविद्यालय पर सरकारी नियंत्रण बढ़ गया, ठीक है। नेक्स्ट, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ में अकाल की स्थिति का इसने विश्लेषण करने के लिए मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में एक एक अकाल आयोग का गठन किया। नेक्स्ट, उन्नीस सौ एक में स्क्रैप मैनक्रीफ की अध्यक्षता में सिंचाई आयोग बनाया। इसके बाद उन्नीस सौ चार में जॉन मार्शल की अध्यक्षता में भारतीय पुरातत्व विभाग बनाया। उन्नीस सौ दो में भारतीय सुधार के लिए एंड्री फ्रेजर की अध्यक्षता में एक पुलिस आयोग बनाया। इसने बहुत सारे आयोग बनाए, ठीक है। पहला आयोग पुलिस सुधार, दिमाग में याद रखना, एक ही आयोग बना पुलिस सुधार के लिए, फ्रेजर आयोग। फ्रेजर आयोग पुलिस सुधार याद रहना चाहिए आपको। सिंचाई के लिए इसने जो आयोग बनाया है, सिंचाई के लिए मनक्रीफ आयोग, मनक्रीफ मनक्रीफ आयोग सिंचाई के लिए, ठीक है। इसके बाद जो है इसने एक भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, आपको जॉन मार्शल का नाम तो याद ही है ना, हड़प्पा मोहनजोदड़ो, इन दोनों की खुदाई में महानिदेशक कौन था? Sir John. ये वही आदमी है जिसको लॉर्ड कर्जन बना के गया। लेकिन ये आदमी गड़बड़ भी था। गड़बड़ क्या किया? उस समय बंगाल एक बड़े राष्ट्रवादी आंदोलन, बंगाल एक बड़ी राष्ट्रवादी चेतना के रूप में उभर रहा था। इसको लगा कि इसको जिंदा रखना ठीक नहीं है, बहाना बनाया। बहाना क्या बनाया? बहुत बड़ा है। जैसे मायावती जी ने कहा कि उत्तर प्रदेश को चार भागों में बांट दो, मैं कर्जन से तुलना नहीं कर रहा हूं उनकी, कोई मुझसे गड़बड़ मत हो जाना। उसी प्रकार से इसने कहा कि प्रशासन में बड़ी दिक्कत आ रही है, बहुत बड़ा है ये, ऐसा करते हैं इसको दो भागों में बांट देते हैं, ठीक है, इसको दो भागों में हम बांट देते हैं, किसको? बंगाल को। उसका दिमाग करप्ट था। दिमाग क्या करप्ट था? वो बंगालियों को अल्पसंख्यक बनाना चाहता था, धार्मिक रूप से और भाषाई रूप से। उसने जो पूरा प्रो, प्रोग्राम क्रिएट किया, उसने कुछ इस तरीके से विभाजन किया कि जो बांग्लादेश वाला क्षेत्र था, जिसे आप बोलते हैं पश्चिमी बांग्लादेश, पश्चिमी बंगाल, ठीक है, पश्चिमी बंगाल, इधर पूर्वी बंगाल, सॉरी पूर्वी बंगाल वाले क्षेत्र को इस तरीके से उसने बांटा कि वहां पे हिंदू अल्पसंख्यक हो गए, मुस्लिम बहुत आबादी, आज बांग्लादेश में ज्यादा आबादी है मुस्लिमों की, है ना, तो उसमें हिंदुओं को बहुसंख्यक कर दिया। और जो पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र था उसको इस तरीके से बांटा कि यहाँ पे बांग्ला बोलने वाले अल्पसंख्यक हो गए। पहले बंगाल बहुत बड़ा था, उड़ीसा भी उसी में आता था, बिहार भी उसी में आता था, समझ रहे हैं, असम का कुछ क्षेत्र भी आता था। तो इसने ऐसे डिवाइड कर दिया, तो इधर बांग्ला वाले कमजोर, उधर हिंदू कमजोर। अब जब कोई भी कम्युनिटी या कोई भी भाषा या कोई भी संस्कृति अल्पसंख्यक होती है, अब यहां पे इनकी एक पॉलिसी है, क्या है? फूट डालो राज करो, फूट डालो राज करो। खुल के आने वाली है उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधार में, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन उसी का ही एक परिणाम देखने को मिलता है, ठीक है। अभी बंगाल विभाजन में डिटेल में लूंगा, आपको स्वदेशी मूवमेंट के बारे में भी बताऊंगा, आगे टॉपिक में है। नेक्स्ट, तो यहाँ पर आपके पर्सन है लॉर्ड कर्जन। तो लॉर्ड कर्जन ने एंड्री फ्रेजर के अधीन एक पुलिस आयोग का गठन किया, ठीक है। उन्नीस सोलह अक्टूबर, ये डेट याद रखिएगा, सोलह अक्टूबर सोलह अक्टूबर, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच, ये वो डेट है जिस दिन बंगाल विभाजन लागू किया गया था। कई बार क्वेश्चन आ चुका है, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच बंगाल विभाजन लागू हुआ था। ठीक है, लागू हुआ था, निर्णय निर्णय सब पहले लिए गए थे, वो डेटे मैं बता दूंगा, तीन डेटे इंपॉर्टेंट है, बंगाल विभाजन में पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं। एक रेलवे आयोग इसने बनवाया था, रॉबर्टसन के नेतृत्व में एक रेलवे आयोग, तो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में काम करने का प्रयास इसके द्वारा किया गया। इसके बाद दूसरा मिंटो, पहला मिंटो पहले, अब ये दूसरा मिंटो, लॉर्ड मिंटो द्वितीय, उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ दस। इसने क्या क्या किया? सबसे पहली चीज समाचार पत्र अधिनियम उन्नीस सौ आठ पारित किया और इसके तहत अपराध भड़काने वाले समाचार पत्रों के विरुद्ध, दरअसल क्रांतिकारी गतिविधियां बढ़ रही थी इस समय। खुदीराम बोस का नाम तो याद ही होगा, इसी समय थे। देश में क्रांतिकारियों को और इसके अलावा समाचार पत्रों के द्वारा राष्ट्रवादी भावनाओं के प्रसार को ध्यान में रखते हुए इसने समाचार पत्र लेकर आया था। उन्नीस सौ नौ का भारत परिषद अधिनियम आ गया, जिसके तहत बांटो और राजकौर की करो की नीति खुलकर सामने आ गई। इसके तहत किया कुछ नहीं, मुसलमानों को पृथक निर्वाचन मंडल दे दिया। था क्या है, सिंपल और आसान भाषा में समझते हैं, ये कुछ नहीं था। जैसे कि ये मुस्लिम बहुल क्षेत्र है, यहां से केवल मुस्लिम ही खड़ा होगा और वोट भी मुस्लिम ही देगा उसे, समझ रहे हैं। पृथक निर्वाचक मंडल, जो मुस्लिम बहुल क्षेत्र थे जिन्हें चिन्हित किया गया था, उन चिन्हित क्षेत्रों में मुस्लिम ही खड़े होंगे और मुस्लिम ही मुस्लिम को वोट देंगे। वहां पे हिंदू भी तो रह रहे हैं। ऐसे में खुद सोचिए, हिंदू ने तो वोट नहीं दिया है ना, आपस में क्या हुआ, वो मेरा प्रतिनिधि तो नहीं हुआ, आपस में क्या होगा, आपस में बैर भावना हो जाएगी। ये पॉलिसी थी इनकी। यही पॉलिसी आगे चल के कम्युनल अवार्ड के रूप में आएगी रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा, जिसका गांधी ने विरोध किया और पूना पैक्ट किया गया। अंबेडकर को बोला आप सीटें बढ़ा लो, आप सीटें बढ़ा लो, उस पर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं ऐसा भारत नहीं चाहूंगा जहां पर हरिजन ही खड़ा हो हरिजन ही वोट दे। ऐसे में समाज के जो तीन वर्ण है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, वो हरिजन को नहीं चुनेंगे और इनके बीच में खाइयां बढ़ जाएंगी, विद्रोह बढ़ जाएगा। गांधी का पूना पैक्ट बहुत सकारात्मक था। खड़ा कोई भी हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वोट सबको देना चाहिए, ताकि कल के दिन वो यदि शासक, आज के समय में आप देखते हैं ना, पंचायती राज व्यवस्था ने गांव में राजनीति लाके खड़ी कर दी है। क्यों? वहां पे ब्राह्मण बहुल क्षेत्र है, अचानक से एस सी एस टी की सीट आ गई, एस सी जीत गया, प्रधान बन गया एस सी, अब ब्राह्मण को पचेगा है, जिसको हमेशा नीचे बैठाया इन्होंने, इनकी संस्कृति ने, अब वो शासक बन गया है। तो ये बड़ी अच्छी चीज, संविधान ने तो बहुत अच्छा काम कर दिया, लेकिन कल्चर, ये काम इन्होंने किया, गांधी ने इस काम को आगे, मैं समझ रहे, प्रत्यक्ष निर्वाचन मंडल क्या है, एक पर्टिकुलर एरिया है, वहां से वही व्यक्ति खड़ा होगा, उसको चुनेंगे भी उसी कम्युनिटी के लोग, इतना था। ये तो बहुत बहुत बुरा हाल कर देता, भारत को तो टुकड़ों में विभाजित कर देता, इसीलिए भारत का विभाजन हुआ।
ठीक है, कांग्रेस ने विरोध किया उन्नीस सौ नौ के अधिनियम का, लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस का जो अधिनियम आया, आपको पता होगा उन्नीस सौ सोलह में कांग्रेस लीग समझौता हुआ था। लखनऊ कांग्रेस, अंबिका चरण मजूमदार कांग्रेस अध्यक्ष थे, उसी समय कांग्रेस लीग समझौता हुआ था। उसके बाद फिर खिलाफत का मुद्दा आ गया, दोनों एक मंच पे आ गया, असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन एक ही मंच में चला, है ना। चलो वो विषय वस्तु आगे आएगी, मैं वहां पे लूंगा। आगे बढ़ते हैं। तो लॉर्ड मिंटो के समय में इनके खुल के क्या आ गई, राज करो बांटो और राज करो, ये पॉलिसी समझ में आई। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, इसी समय आगा खां, नाम सुना होगा, मुस्लिम लीग का गठन, है ना, इसी समय होता उन्नीस सौ छह में। कांग्रेस का विभाजन, ये भी सुना होगा, खूब मारपीट हुई, ये कुर्सियां थी ना, एक दूसरे पे मार के फेंका। क्यों फेंका, सूरत फूट देखेंगे हम। उन्नीस सौ सात में कांग्रेस का विभाजन हो गया, कांग्रेस दो धड़ों में बट गई। कैसे बटी आगे देखेंगे, क्या मुद्दा था। खुदीराम बोस को फांसी दी गई इसी समय, और इसी समय पर सार्वजनिक सभाओं को प्रतिबंधित करने का भी अधिनियम लाया गया कि कोई भी पब्लिक मीटिंग्स नहीं होंगी, सार्वजनिक सभाएं, बड़ी बड़े सार्वजनिक सभाएं नहीं आयोजित की जाएंगी, ये भी एक कानून आया था। इसके बाद नेक्स्ट पर्सन लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, अब देखो कर्जन क्या कर गया था, बंगाल को बांट के चला गया था, लेकिन विद्रोह होना चालू हो गया। इसके बाद उन्नीस सौ ग्यारह में ब्रिटिश राजा आए जॉर्ज पंचम भारत में आए, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया और बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया। बंगाल विभाजन जरूर रद्द कर दिया, लेकिन बिहार और उड़ीसा नए प्रांत भी बना दिए, बोले ये अलग प्रांत हैं, लेकिन बंगाल विभाजन के वो क्षेत्र उनको खत्म करके फिर एक जोड़ दिया गया। दूसरा, राजधानी परिवर्तित हुई, कहाँ से कहाँ, कलकत्ता से दिल्ली। तो हार्डिंग खुश था, दिल्ली जाऊंगा दिल्ली जाऊंगा दिल्ली जाऊंगा, यहाँ आया किसी ने बम फेंक दिया, ठीक है। तो दिल्ली जब ये दिल्ली में प्रवेश किया तो इसके ऊपर बम फेंक दिया गया, बम से हमला हुआ, घायल भर हुआ, बाकी तो बच गया ये। फिर नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को आपको इसी के समय में गांधी जी चले आ रहे थे अफ्रीका से, है ना। गांधी जी ने अफ्रीका में क्या क्या किया है चर्चा करेंगे, अभी मैं अफ्रीका में गांधी की यात्रा पढ़ाऊंगा। तो गांधी जी अफ्रीका से भारत आ गए। इसी समय उन्नीस सौ सोलह में आपका जो है हार्डिंग ने, हार्डिंग को बी एच यू का कुलाधिपति बनाया गया, बी एच यू है ना, मदन मोहन मालवीय ने उसे स्थापित किया और बाद में वहीं पे कुलाधिपति। अच्छा, भारत में जितनी भी यूनिवर्सिटियां हैं, दो पद होते हैं, चांसलर और वाइस चांसलर, बी सी बोलते हैं ना हम। चांसलर जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का चांसलर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, है ना। स्टेट जो होती हैं वहाँ पर गवर्नर होते हैं। भारत में एक यूनिवर्सिटी है जिसका चांसलर प्रधानमंत्री है। भारत में एक संस्था है जिसका चांसलर, चलो थोड़ा सा आपके कौतूहल चले, इसके बाद फिर मैं अभी बताऊंगा, ठीक है, कौन सा है बताऊंगा आगे। एक यूनिवर्सिटी है जहां का चांसलर प्रधानमंत्री होता है, अब मोदी जी हैं तो चार बार तो देखा ही होगा, हर बार तो दीक्षांत समारोह में मानेंगे नहीं, जाएंगे अच्छा खासा बोल के आते हैं, तो दिमाग में डालिए कौन थे। चलो बता दूं कि अभी उसी उला पोल में चले जाएंगे। विश्व भारती विश्वविद्यालय, विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा बनाया गया, इसके चांसलर प्रधानमंत्री होते, एक ही है भारत में, ठीक है। चलो अलग विषय हो गया, आगे चलते हैं। नेक्स्ट कहाँ पहुंचे? कुलाधिपति, हाँ बीचीओ के कुलाधिपति हार्डिंग को बना दिया गया। इसके बाद इसी समय बाल गंगाधर तिलक कहाँ से लौटे? मांडले जेल बर्मा से लौटे, छह माह पहले इनको रिहा कर दिया गया, ठीक है। इसके बाद जो है अभी फिर अभी आगे जोड़ेंगे, अभी तो मैं सिर्फ आपको गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल बता रहा हूँ। मांडले जेल से आए, होम रूल लीग आंदोलन शुरू कर दिया, एनी बेसेंट के सहयोग से फिर कांग्रेस समझौता हो गया, है ना, गर्मपंथी और नरमपंथी एक साथ आ गए, आगे देखेंगे। इसके बाद आता है नेक्स्ट पर्सन, उन्नीस सौ सोलह के बाद जो है आपका, इसका नाम है चेम्सफोर्ड, उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ इक्कीस। इसके समय पहली घटना बड़ी, विश्व युद्ध प्रारंभ हो चुका था, प्रथम विश्व युद्ध में, है ना। प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय सेनाओं को भेजने के कारण बड़ा चर्चित रहा। ब्रिटेन ने बड़ी सराहना की कि अरे चेम्सफोर्ड ने हमारी मदद कर दी, वहां के भारतीयों को भेज दिया, मना लिया इसने, है ना। गांधी इस समय आ गए थे, गांधी घर घर जाते थे, भाई विश्व युद्ध में नहीं जा रहे क्या, भाई संकट में है, तो गांधी जा जा करके टहल टहल के सबको भेजे, ठीक है। इसीलिए गांधी को बोला जाता है सर्जेंट बोला जाता है भारत में, अभी चर्चा करूंगा मैं, कैसर हिंद की उपाधि इसलिए मिली थी। उन्नीस सौ सत्रह में सैडलर आयोग इसी के समय आया था। उन्नीस सौ उन्नीस का भारत शासन अधिनियम। और देखो एक एक फैक्ट याद कर लो जो हमेशा गड़बड़ करता है, उन्नीस सौ नौ का जब उन्नीस सौ उन्नीस का जब भारत शासन अधिनियम आया तो प्रांतों में द्वैध शासन लगा दिया गया, ठीक है। द्वैध शासन क्या है? विषयों को दो भागों में बांट दिया गया, आरक्षित विषय, हस्तांतरित विषय। आरक्षित विषयों पे गवर्नर को पावर दे दी गई, हस्तांतरित विषय पर वहां की, ठीक है। तो ये जो है उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम आया तो प्रांतों से द्वैध शासन हटा दिया गया, लेकिन केंद्र पे लगा दिया गया। उन्नीस सौ पैंतीस में केंद्र में लगाया गया और उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस में प्रांतों में लगाया गया। उन्नीस सौ पैंतीस में प्रांतों से हटा दिया गया, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, ठीक है। उन्नीस सौ पैंतीस में केंद्र और उन्नीस सौ उन्नीस में प्रांत, ये याद रखिएगा। तो इसी के समय प्रांतों में द्वैध शासन भी लगाया गया, चेम्सफोर्ड जो था उसी टाइम पे। नेक्स्ट आगे उन्नीस सौ सोलह में पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। इसी समय जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। उन्नीस सौ उन्नीस का रॉलेट एक्ट आया, खिलाफत आंदोलन हुआ, गांधी जी का असहयोग आंदोलन का सत्याग्रह, गांधी जी ने रॉलेट सत्याग्रह भी किया था, ठीक है, इसी समय हुए थे। तृतीय आंग्ल अफगान युद्ध भी इसी के समय में हुआ, ठीक है। तो काफी घटनाएं चेम्सफोर्ड के समय हुई। अगला लॉर्ड रीडिंग। लॉर्ड रीडिंग के बारे में एक फैक्ट याद कर लो।
एकमात्र यहूदी वायसराय, ठीक, लॉर्ड रीडिंग एकमात्र यहूदी वायसराय थे। पी सी एस खूब धड़ल्ले से पूछता है, ऐसी चीज़ें उसे मजा आती हैं, याद रखिएगा। अग, अगला, इसी के समय प्रिंस ऑफ वेल्स भारत आए उन्नीस सौ इक्कीस में, देश में हड़ताल कर दी गई, स्वागत नहीं किया गया, हड़ताल कर दी गई। इसके बाद असहयोग आंदोलन समाप्त हो गया था क्योंकि चौरा चौरी हत्या कांड हुआ था इसी समय। उन्नीस सौ इक्कीस में मोपला विद्रोह हुआ था केरल में, ठीक है, मोपला विद्रोह उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ। उन्नीस सौ बाईस में विश्व भारती विश्वविद्यालय का कार्य प्रारंभ हो गया था। विश्व भारती रविन्द्रनाथ टैगोर की शांति निकेतन विश्व भारती में तब्दील, है ना, तो विश्व भारती विद्यालय ने काम करना प्रारंभ कर दिया। उन्नीस सौ तेईस में प्रशासनिक सेवाओं के लिए दिल्ली एवं लंदन को एक साथ परीक्षाएं, ये बहुत बड़ा काम कर दिया गया। पहले क्या होता था, यदि आई ए एस बनना है, आई सी एस बनना है तो हमें लंदन जाना पड़ता था। सुभाष चंद्र बोस लंदन गए थे, वहाँ पढ़ाई करना पड़ता था, बड़ी कठिन पढ़ाई थी, पैसा बहुत खर्च हो जाता था। तो अब क्या किया गया, परीक्षा का आयोजन भारत में भी साथ में कराना शुरू कर दिया गया, एक साथ दोनों जगह आई सी एस उन्नीस सौ तेईस से प्रारंभ होती है भारत। इंडियन सिविल सर्विसेज की इंपीरियल सिविल सर्विसेज, इंपीरियल औपनिवेशिक इंपीरियल सिविल सर्विसेज, ठीक है। बाद में इंडियन सिटीजन सर्विसेज होती है, फिर बाद में इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है, चलो अलग बात है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो उन्नीस सौ तेईस में प्रशासनिक सेवाओं के लिए दिल्ली और लंदन में एक साथ परीक्षाओं का आयोजन। नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस में काकोरी कांड हुआ, सब जानते हैं कांड में क्या किया गया, डकैती पड़ी और कुछ नहीं, रेल में डकैती डाली गई, पैसा, और इसमें कई लोग पकड़े भी गए, फांसी दे दी गई। अभी मैं पढ़ाऊंगा वो क्रांतिकारी अलग है, क्रांतिकारियों की अलग भूमिका है, उनको अलग देखेंगे। नेक्स्ट, दिसंबर उन्नीस सौ पच्चीस में श्रद्धानंद की हत्या कर दी गई। स्वामी श्रद्धानंद मैं बताऊंगा कौन थे, ये एक तरीके से आर्य समाजी थे। गुरुकुल कांगड़ी का नाम सुना है, है ना, स्वामी श्रद्धानंद, इन्होंने ही डेवलप किया उसे। आर्य समाजी श्रद्धानंद जी की हत्या कर दी गई, ठीक है। कहाँ है वो गुरुकुल कांगड़ी? हरिद्वार में, triple I T A I triple E के तहत वहाँ पे बीटेक वगैरह में एडमिशन्स भी होते हैं। नेक्स्ट आगे उन्नीस सौ दस में प्रेस अधिनियम आया था, इसके बाद जो है बहुत सारी चीज़ें इसने समाप्त कर दी। उन्नीस सौ दस का प्रेस अधिनियम खत्म कर दिया, उन्नीस सौ उन्नीस का रॉलेट एक्ट खत्म कर दिया, कपास उत्पाद शुल्क को समाप्त कर दिया, बहुत सारे शुल्क रीडिंग ने खत्म भी कर दिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रीडिंग के बाद एक महत्वपूर्ण आदमी गांधी इरविन, गांधी के साथ नाम जुड़ गया इसका, लॉर्ड इरविन का। लॉर्ड इरविन इरविन समयावधि लॉर्ड इरविन की है उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ इकतीस। इंपॉर्टेंट क्यों है ये? क्योंकि सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ इस समय और सविनय अवज्ञा आंदोलन को खत्म कराने में सफल रहा। गांधी जी ऐसे निगोशिएशन किए कि भारत के गांधी के पक्ष में थे कि नहीं थे, बहुत सारा विवाद है इस पर। अब क्या क्या हुआ इरविन के टाइम में? पहले तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन आया। साइमन कमीशन कोई तोप नहीं है, साइमन कमीशन कुछ लोगों का ग्रुप है जो एक एक्ट को रिव्यू करने आया था। उन्नीस सौ उन्नीस के माले मिंटो मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार को रिव्यू करने आया था। रिव्यू करने आया था तो ठीक है, लेकिन उसमें सारे सदस्य अंग्रेजी थे, अंग्रेज थे, भारतीय कोई नहीं था। इस कारण से उसका विद्रोह कर दिया गया, विरोध किया गया। और साइमन कमीशन का विरोध करते समय ही लाला लाजपत राय के ऊपर खूब लाठी भांजी गई, जिसके कारण से उनकी डेथ भी हो गई।
ठीक है, तो यहाँ पर अट्ठाईस उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन भारत आया। उन्नीस सौ उनतीस में दिल्ली असेंबली बम पे हा, अब फिर बम तो फेंकना ही था। यही जो संसद भवन है आपका, कभी अब आपको यदि सौभाग्य मिले तो संसद भवन घूमने जरूर जाइए अंदर, वहाँ पर आप देखेंगे जहाँ पे लोकसभा वाले खूब बहसा बहसी ला, बस वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं जहाँ तक वो जाना चाहते हैं। वहीं पर एक खंभा लगा हुआ है, पिलर लगा हुआ है, उस पिलर को आज भी मरम्मत नहीं कराई गई उस पिलर की, वहाँ पर आज भी दरार बनी हुई है उतनी, ठीक है। उस पिलर पर बम फेंका था बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने, दोनों ने, और उसको आज भी जो है भारत की आज़ादी का प्रतीक के रूप में रखा गया है, ठीक है। तो दिल्ली बम असेंबली कांड इसी समय हुआ था। इसके बाद जो है लॉर्ड इरविन के समय में ही, इसके बाद इस समय लाहौर षड्यंत्र हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में। फिर जतिन दास का नाम सुना होगा, बाघा जतिन बोलते थे इनको, है ना। बाघा जतिन चौंसठ दिन की भूख हड़ताल बंदे ने की, कुछ नहीं खाया पिया, अंग्रेज खिलाते रह गए, नाक से मुंह से कहाँ कहाँ से भोजन डालने का प्रयास किया। चौंसठ दिन बाद भूख हड़ताल के बाद, ठीक है, इनकी जेल में मृत्यु हो गई। साइमन कमीशन पर विचार करने के लिए उन्नीस सौ तीस में प्रथम गोलमेज सम्मेलन बुलाया गया, ठीक है, पहला गोलमेज सम्मेलन। इसके बाद जो है कांग्रेस द्वारा इसका बहिष्कार किया, कोई नहीं गया, घबरा गए। फिर पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हो गया, इसको दिल्ली पैक्ट भी बोलते हैं, दूसरा नाम है दिल्ली पैक्ट। दिल्ली पैक्ट आ जाओ, घबरा मत जाइएगा कि अरविंद केजरीवाल नजीब जंग के बीच तो नहीं है, ठीक है। दिल्ली पैक्ट गांधी और इरविन के बीच में हुआ समझौता है। इस समझौते में कुछ नहीं है, सिंपल और आसान भाषा में गांधी ने कहा कि भाई जितने युद्धबंदी थे सबके केस वापस कर लो, ये कर लो, वो कर लो। उन्होंने कहा आपको द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में सम्मिलित होना पड़ेगा। गांधी ने कहा बिल्कुल सम्मिलित हो जाएंगे। गांधी ने एक काम नहीं किया, ये एक ऐसा मौका था कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की फांसी को भी माफ करा सकते थे। गांधी ने प्रयास तो किया, ऐसा नहीं कि नहीं किया, लेकिन गांधी की थोड़ा विचारधारा अहिंसात्मक थी। गांधी हिंसा को कभी भी नहीं तहजीब देते थे, उनके आत्मा में ही हिंसा नहीं थी। आप इसको समझेंगे, जब गांधीवाद को समझेंगे तो एक तो थोड़ा सा विचारधारात्मक कम था, लेकिन गांधी भगत सिंह का सम्मान करते हैं। गांधी ने मुद्दा भी उठाया, लेकिन ये मुद्दा माना नहीं गया। बोला बापू आप अपने आप को अहिंसा का हिंसा का हिंसा करते रहते हैं, और ये लड़कों ने क्या किया पता है आपको? उस मुद्दे में गांधी बैकफुट में आ गए और इस मुद्दे को उठा नहीं पाए। आज उनके ऊपर बड़ा एक ब्लेम लगाया जाता कि गांधी इरविन समझौते में चाहते तो भगत सिंह को बचा सकते थे, गांधी नहीं बचा पाए, उसको लेकर के उन्हें खेद भी रहा है ना। कांग्रेस छोड़ देते हैं, फिर दलितों के साथ सेवा में लग जाते हैं। तो उन्नीस सौ इकतीस में गांधी इरविन पैक्ट में देखा जाए तो इरविन को ज़्यादा बेनिफिट हुआ, इतिहासकारों ने जो प्रोस्पेक्टिव निकाला, ठीक है। अब यहाँ पे मैं गांधी इरविन पैक्ट नहीं पढ़ा रहा हूँ, वो आगे पढ़ाऊंगा, अभी तो सिर्फ पढ़ा रहा हूँ लॉर्ड इरविन, इरविन पैक्ट नहीं है, लॉर्ड इरविन यहाँ पे हुआ, बस इतना बता रहा हूँ। तो इरविन समझौता हुआ तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को लाहौर में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी गई, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपका लॉर्ड इरविन के बाद लॉर्ड विलिंगटन नेक्स्ट पर्सन है। लॉर्ड विलिंगटन के समय पे ही द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ, गांधी पहुंचे, कड़कड़ाती लंदन में ठंड में एक बुढ़ा ठिठुरता हुआ, ऊपर से साल डाले हुए। गांधी पक्के थे, आधी धोती तो आधी धोती, पूरी नहीं। तो खाली उसमें पहुंचे गांधी। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में बड़ा चर्चित हुआ, न्यूज़पेपर में छपा, कभी उस समय की न्यूज़पेपर क्लिप देखिएगा, मिलेगा आपको। उन्नीस सौ बत्तीस में रैमजे मैकडोनाल्ड गांधी गए तो बोले तो कि भाई ऐसा ये पृथक निर्वाचन क्या बना रखा है। अंबेडकर भी थे, अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलन में थे। अंबेडकर ने अपना मुद्दा उठाया, उनको कांग्रेस से लेना देना नहीं था, उनको मतलब था दलित दलित उद्धार से। उन्होंने कहा कि भाई ऐसा है कि हमारा प्रतिनिधित्व दीजिए, हम परेशान हैं, ये हिंदू, ये जो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य हैं, बड़ा बुरा हाल किए हुए हैं, समझ ही नहीं रहे कुछ हमको। तो प्रत्यक्ष रैमजे मैकडोनाल्ड बोला बढ़िया, बहुत बढ़िया मौका मिला। गांधी गए किसी और चीज़ के लिए थे, मिला कुछ और, कम्युनल अवार्ड मिल गया, सांप्रदायिक निर्णय। इसके तहत पृथक निर्वाचक मंडल का विस्तार कर दिया गया, दलितों को भी इसके अंडर में ले लिया गया, दलितों को भी वही सिस्टम बना दिया। गांधी तुरंत यरवदा जेल में थे उस समय, गांधी वहीं अनशन में बैठ गए। अंबेडकर घबरा गए, अंबेडकर को ये लगा कि कहीं निपट गए तो मेरे ऊपर जिंदगी भर कलंक। तो अंबेडकर पहुंचे, बोले बापू मेरे ऊपर कलंक मत लगाओ। बोले बेटा बस एक बात समझ ले मेरी, तुम्हें सीटें बढ़ानी है सीटें बढ़ा लो, लेकिन ऐसी प्रक्रिया में सम्मिलित मत करो दलितों को कि वहां पर दलित को दलित ही चुने, क्योंकि आगे के लिए बड़ी भयावह स्थिति हो जाएगी। भाई ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य वो मानेगा नहीं उसे अपना प्रतिनिधि, तो कैसे सम्मान करेगा? कुछ समय के लिए दिक्कत होगी, लेकिन एक चीज समझ लो, उसका बेनिफिट मिल जाएगा। दोनों एक दूसरे से एग्री हुए और पूना पैक्ट हुआ, है ना। तो इसी समय जो है पूना पैक्ट भी होता है, पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस, ऐतिहासिक डेट याद रखिएगा। गांधी और अंबेडकर के बीच पूना पैक्ट, गांधी ने अनशन तोड़ दिया अपना। दिसंबर उन्नीस सौ बत्तीस में तृतीय गोलमेज सम्मेलन, गांधी फिर नहीं गए, बोले बड़ी ठंड थी। आगे नेक्स्ट, आठ मई उन्नीस सौ तैंतीस को गांधी ने हरिजन, बस हो गया, आगे बढ़ते हैं। आठ मई उन्नीस सौ तैंतीस को गांधी ने हरिजन समस्या को लेकर आत्मशुद्धि के लिए इक्कीस दिन का उपवास किया। गांधी जी का भरोसा नहीं था कब उपवास में बैठ जाएं, ठीक है, अभी मैं बताऊंगा। आजाद हो गया भारत, आजादी के बाद फिर एक बार बैठ गए। लोगों ने पूछा गांधी क्या हुआ, बोले आमरण अनशन, मृत्यु तक। आमरण अनशन समझते हैं, लोग घबरा जाते थे जब गांधी बैठते थे क्योंकि पट पक्के आदमी थे, क्यों, प्रैक्टिस अच्छी थी। इक्कीस दिन का उपवास रखा इन्होंने। इसके बाद जो है एक दिसंबर उन्नीस सौ तैंतीस को गांधी ने दोबारा व्यक्तिगत सविनय आंदोलन प्रारंभ कर दिया। फिर से सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ। इसी समय भारत शासन अधिनियम बिलिंगटन के समय उन्नीस सौ पैंतीस आया था, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। अगला Lord Linlithgow, Lord Linlithgow अगला वायसराय है। आजादी की तरफ पहुंच रहे हैं आप। उन्नीस सौ छत्तीस से चवालीस काफी लंबे समय तक रहा। इसी के समय पहला आम चुनाव हुआ, पहला आम चुनाव हुआ, कांग्रेस विजयी हुई, आठ राज्यों में सरकार बनी। अट्ठाईस महीने बाद गड़बड़ ये हो गया कि द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया। द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ, पहली बार के भुक्तभोगी थे, पहली बार गए थे विश्व युद्ध में, काफी लोग मरे थे। मिला क्या? Rowlatt act, बोले कोई विरोध करेगा तो सीधा जेल में डाल देंगे, बिना दलील बिना वकील बिना अपील का अधिनियम बना दिया। शक भी किया किसी को डाल देंगे। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद हमें यह लग रहा था कि हमें कुछ देंगे, हमें दिया क्या? नीलबटे सन्नाटा। तो उस सन्नाटे की आवाज में कोई नहीं गया। अब लिनलिथगो ने क्या किया, वो सबको बिना बताए, कांग्रेस को बिना बताए बोला कि ये काम किया था किसने, किसने भेजा था उस समय? उस समय वायसराय प्रथम विश्व युद्ध के समय कौन था? प्रथम विश्व युद्ध के समय लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने भारतीयों को भेजा था, तो ये भी नाम कमाना चाहता था। इसने बिना बताए चुपचाप भारतीय भारत को भी युद्ध में संलग्न कर दिया। कांग्रेस ने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया अट्ठाईस महीनों में। लीग की तो मजा आ गई मुस्लिम लीग की, उसने मुक्ति दिवस मना लिया, बोले इसी दिन मुक्ति मिल गई इनसे। तो फिर जिस दिन उन्होंने इस्तीफा दिया उसी दिन जो है मुक्ति दिवस भी मनाई गई। तो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को, ठीक है। इसके बाद पाकिस्तान की मांग जोर पकड़ने लगी, ठीक है। उन्नीस सौ चालीस में पाकिस्तान की मांग आई, एक गतिरोध पैदा हो गया, राजनीतिक संकट पैदा हो गया। अब नेगोशिएशन चालू हो गए, भाई द्वितीय विश्व युद्ध में भेज दीजिए ना। गांधी तैयार नहीं थे, बोले पिछली बार तो खूब धूम घूम घूम के गया, कुछ नहीं मिला, इस बार नहीं जाऊंगा, पांव अब कमजोर हो गए हैं। तो उन्नीस सौ चालीस में अगस्त प्रस्ताव आया, एक नेगोशिएशन था कि हम आपको औपनिवेशिक राज्य का दर्जा दे देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। बोले ये लॉलीपॉप किसी और को दीजिएगा, हम खा चुके हैं, इसका मज़ा ठीक नहीं है। आठ अगस्त उन्नीस सौ चालीस को अगस्त प्रस्ताव जो है ये आया। फिर उन्नीस सौ बयालीस को ब्रिटिश क्रिप्स मिशन आया। क्रिप्स मिशन में भी यही चला कि टेंशन के लिए ऑस्ट्रेलिया बना, दूसरा ऑस्ट्रेलिया आप ही हो, आपको भी औपनिवेशिक राज्य का दर्जा देंगे। गांधी ने कहा ये पोस्ट डेटेड चेक है, ये चेक पहला मांगे थे हम, ये दे दो, आपने दिया नहीं। जब नेहरू नेहरू मोतीलाल नेहरू द्वारा नेहरू रिपोर्ट सौंपी गई, तब कांग्रेस ने उन्नीस सौ अट्ठाईस में कहा था कि भैया औपनिवेशिक सम्राट हमें दर्जा दे दो, नहीं दिए तो रावी तट के किनारे उन्नीस सौ उनतीस में जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ उसमें पूर्ण स्वराज्य का नारा दिया गया और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से भारत को पूर्ण स्वराज्य में संलग्न कर दिया। स्वतंत्रता दिवस मनाना शुरू कर दिया हमने छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से। हर छब्बीस जनवरी को हम इकट्ठा होते थे और भारत की आज़ादी का जश्न मनाते थे, ठीक है। साकार कब हुआ? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ये दूसरा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस वाला स्वतंत्रता दिवस है, वो पहले वाला झूठ मूठ में था, ठीक है, ऐसे दिल बहलाने के लिए कि हम स्वतंत्रता स्वतंत्र ये पूर्ण स्वराज संकल्प दिवस के रूप में उसे मनाना। तो गांधी ने कहा ये तो पहले मांगे थे, अब दिए नहीं, पोस्ट डेटेड चेक, पुराना चेक दे रहे हो। ये शायद कथन नेहरू का है, ठीक है। गांधी ने क्या कहा, चेक कौन दे रहा है, जो बैंक टूटने वाला है। भाई द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन की हालत खराब थी, उन्हें था कि ये देंगे हमें, ये तो खुद खुद ही खत्म होने वाले हैं। तो बोले एक ऐसा बैंक हमें चेक दे रहा है जो खुद टूटने वाला, भंजाएंगे कहाँ भाई। मान लो एस बी आई का मैं आपको चेक दे दूं कि लो भाई दस करोड़ रुपए, पता चला एस बी आई दो दिन बाद दिवालिया, कहाँ जाओगे भंजाने? तो ये हमें नहीं चाहिए, आप रखो अपने पास, क्रिप्स मिशन सब मिशन अपने पास रखो, हम सब ले लेंगे आज़ादी। अब इस समय आपको पता होगा हमारे दूसरे पर्सन सुभाष सुभाष चंद्र बोस, बहुत ज़बरदस्त आदमी, निकल चुके थे अपनी यात्रा में। कहाँ कहाँ चले गए थे? जर्मनी, हिटलर से बोल रहे थे भाई तुम्हारा दुश्मन हमारा दुश्मन, दोनों भाई भाई, ठीक है। ऐसे ही मुसोलिनी के पास गए, ऐसे ही जापान के पास गए, उन शक्तियों के पास गए जो ब्रिटिश विरोधी थे, बोले भारत को आज़ाद करा दो, बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए। और सुभाष को याद कीजिए, पूरी एक फौज तैयार कर दी बंदे ने भारत के बाहर, कितना योग्य व्यक्ति रहा होगा। यदि आज़ादी के बाद हम सुभाष की सेवा पाते, काश सुभाष भी मंत्रिमंडल में होते तो देश का क्या होता। एक अलग गौरवशाली व्यक्तित्व था वो, तो दुर्भाग्य था कि मिल नहीं पाया। चलो अलग विषय पे ही चले जाएंगे हम। कहाँ पहुँचे? लॉर्ड लिनलिथगो यहीं पर है ना, हाँ। तो क्रिप्स मिशन आया, भारत छोड़ो आंदोलन भी हुआ इस दौरान। इसके बाद उन्नीस सौ तैंतालीस का बंगाल का अकाल पड़ा, अकाल पड़ते ही रहते थे, फिर फर्क नहीं पड़ा इन्हें कुछ, लेकिन इसने राष्ट्रवाद को और उग्र कर दिया। नेक्स्ट लॉर्ड बेबल उन्नीस सौ चौवालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, जून उन्नीस सौ पैंतालीस में इसने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच दोनों को समझौता कराने के लिए शिमला सम्मेलन किया, लेकिन बात कुछ बनी नहीं। सब टसन में थे, है ना, जिन्ना अलग टसन में थे, इधर पटेल और कमजोर नहीं थे, है ना। अबुल कलाम आजाद, जिन्ना को लगता था कि पूरे मुस्लिमों का प्रतिनिधित्व तो मैं कर रहा हूं, जबकि कांग्रेस में खान अब्दुल गफ्फार खान सीमांत गाती, इसके अलावा अबुल कलाम आजाद, बड़े बड़े अबुल कलाम आजाद उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अबुल कलाम भारत के कांग्रेस के इतिहास में पहले अध्यक्ष जिन्होंने छह साल तक लगातार काल किया। क्यों? प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सम्मेलन में अध्यक्ष चेंज ही नहीं किया गया। ठीक है, चलो अलग बात है। तो यहाँ पर उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन, उन्नीस सौ तैंतालीस में बंगाल, अब यहाँ पर लॉर्ड बेबल। शिमला समझौता हुआ, कांग्रेस लीग के में समझौता, लेकिन हुआ कुछ नहीं। मार्च उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन आया, कैबिनेट मिशन ने भी भारत पाकिस्तान पाकिस्तान विभाजन को मना कर दिया। जब पाकिस्तान विभाजन को मना किया, जिन्ना खुन्नस में आ गए। जिन्ना ने कहा बहुत हो गया, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मना दिया। दंगे, बोले मार दो, काट दो, पीट दो, जहां मिले वहां निपटा दो। बंगाल में तीन दिन तक सरेआम खुला, जो मिलता था एक दूसरे को काटा जाता था, बस ये नहीं पूछते थे कौन हो, काट देते थे, खत्म। तो बड़ा बड़ी स्थिति हो गई, प्रत्यक्ष कार्रवाई। तभी तो पटेल समझ गए थे कि ये ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगा, तभी विभाजन स्वीकार कर लिया हमने, नहीं तो कांग्रेस विभाजन के पक्ष में नहीं थी। गांधी तो बिल्कुल नहीं थे, गांधी कह रहे थे पहले मुझे मार दो फिर बना लो, ठीक है। तो यहां पर कैबिनेट मिशन आया, सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस को अपने प्रस्ताव की घोषणा की, कांग्रेस ने स्वीकार किया। सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को सीधी कार्रवाई दिवस मानी गई। नौ दिसंबर उन्नीस सौ का संविधान सभा का पहला अधिवेशन किया गया। इसमें दो ऐतिहासिक पुरुष नहीं थे, जिन्ना और गांधी, दोनों संविधान सभा में सम्मिलित नहीं हुए, ठीक है। बाद में ये लोग सम्मिलित होते हैं, फिर बैकड्रॉ हो जाते हैं जब इनको राष्ट्र का वो मिल जाता है। इसके बाद एक षड्यंत्र खेला गया, एक बंदे को भेजा गया भारत, जिसका नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। उसके कंधे में बंदूक रखी गई, भारत को आज़ाद करने की जिम्मेदारी दी गई। ये पहले पहला देश नहीं था जिसे आज़ाद कराने आया था, इससे पहले बड़ा अनुभव था इसके पास। इसने बर्मा को भी आज़ाद कराया है, ठीक है। तो इसको भेजा गया, बड़ा खुश था, मैं भारत को आज़ाद कराऊंगा, भारत को आज़ाद कराऊंगा। जब यहाँ आया तो सब गड़बड़, तुरंत कुछ नहीं किया, लॉर्ड माउंटबेटन प्लान ले आया। देखो इस पे बड़ा विवाद है, जब कभी आप पढ़ोगे, बड़े बड़े इतिहासकारों की बुक्स पढ़ोगे, डॉक्यूमेंट्रीज हैं या ब्रिटिश पार्लियामेंट से कुछ जो हमें उस समय क्या उनका डिस्कशन हुआ, कुछ लीक हुए हैं पेपर, उन सब से ये पता चलता है कि भारत के विभाजन को लेकर विंस्टन चर्चिल ने पाकिस्तान के जिन्ना साहब को पहले ही आसान्वित कर दिया कि जिन्ना साहब टेंशन ना लो, मैं बैठा हूं, मैं पाकिस्तान आपको दिला के रहूंगा। जिन्ना कॉन्फिडेंस में थे, क्यों सुनते किसी की, उन्हें पता था कि दिलाएगा ये। और एक षड्यंत्र खेला गया। रेडक्लिफ तो इसीलिए आया था मजाक मजाक में, क्या इक्कीस दिन में भारत पाकिस्तान या भारत और बांग्लादेश के बीच में बॉर्डर खींची जा सकती थी? वो जब रेडक्लिफ आया उसने देखा इतनी बड़ी बॉर्डर खींचनी है, मना कर दिया, भाई मेरे बस का नहीं है बॉर्डर खींच पाना। तभी ये कहा, ये बात बेटन को भी नहीं पता थी। बेटन के साथ एक सचिव था, जब भी रेडक्लिफ जाते थे तो बेटन से उसे डायरेक्ट मिलने नहीं दिया जाता था, पहले सचिव से मिलते थे। तो सचिव ने कहा कि क्या मजाक, क्यों टेंशन ले रहे हो, सब खींच चुका है। बोले कहाँ खींच चुका, खींचने तो मुझे भेजा गया है। तुरंत उसे एक मैप दिया गया जिस मैप में सारी बॉर्डर पहले से ही ड्रॉ थी। तो ये पूरा षड्यंत्र था, ये सब षड्यंत्र खींचा गया इनके द्वारा। पहले मना करते रहे, मना करते रहे, भारत को इन्हें विभाजित करके ही जाना था, ये हर जगह करके गए। तो एक बड़ा षड्यंत्र जो है बेटन को भेजा गया। बेटन ने तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत विभाजन की घोषणा लॉर्ड माउंटबेटन प्लान से कर दी। अब देखो इतने कितनी जल्दी है इनको, तीन जून को लॉर्ड माउंटबेटन प्लान आता है, चार जून को ही ब्रिटिश पार्लियामेंट में भारतीय स्वतंत्रता के लिए बिल आ जाता है अगले ही दिन, ठीक है। और कितनी जल्दी, अठारह जुलाई में, महज एक महीने के अंदर ब्रिटिश क्राउन के द्वारा स्वीकृति दे दी जाती है कि भैया पास है, बस जाओ कराओ, सब पूरा फिट था मामला। एक महीने के अंदर सारा खेल तामझाम फिट करके, पहले बोले थे उन्नीस सौ अड़तालीस में आजाद करेंगे, फिर पंद्रह अगस्त को ही कर दिए, समझ रहे हो। तो ये बहुत बड़ी इनकी प्लानिंग है। इसके बाद जो है लॉर्ड माउंटबेटन पंद्रह अगस्त में भारत पे आजाद कराया इन्होंने, ठीक है। ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल हैं और स्वतंत्र भारत के पहले हैं। आज़ादी के बाद ब्रिटिश पहले हैं, बाकी भारतीय में चक्रवर्ती राजगोपालाचारी का नाम आता है। राजगोपालाचारी जबरदस्त पर्सनालिटी, कभी इनको देखिए चश्मा लगा के बाकायदा उस समय अमिताभ बच्चन की तरह रहते थे। ये सर्वप्रथम गवर्नर जनरल है, प्रथम जो भारतीय हैं, स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल हैं, अंतिम भी हैं, भारतीय होने के नाते पहले हैं। और इसके बाद राष्ट्रपति का पद आ जाता है, वायसराय के पद को चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को खत्म कर दिया जाता है।
प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का पद इसको रिप्लेस कर देता है, क्योंकि भारतीय संविधान लागू हो जाता है, सिंपल और आसान भाषा में। तो ये हो गए भारत के सभी गवर्नर जनरल, एक बड़ा लंबा इतिहास, ठीक है। मैंने आपको सारे गवर्नर जनरल बता दिए, मैंने आपको क्लाइव के बारे में बताया, हॉलवेल के बारे में बताया, वेंसिस्टार्ट के बारे में बताया, रॉबर्ट क्लाइव फिर आया फिर बताया, बर्लेस्ट के बारे में बताया, कर्टियर आया, फिर बंगाल के गवर्नर जनरल आए Warren Hastings, Jack Macpherson, Lord Cornwallis, फिर सर जॉन शोर आया, फिर लॉर्ड वेलेजली आया, फिर लॉर्ड कॉर्नवालिस आया अगेन, जॉर्ज बार्लो आया, लॉर्ड मिंटो प्रथम आया, फिर लॉर्ड हेस्टिंग आया, फिर लॉर्ड एडम्स आया, फिर लॉर्ड एमहर्स्ट आया, फिर विलियम बेंटिंक आया, इसके बाद जो है चार्ल्स मेटकाफ आया, फिर स्टुअर्ट एल्फिंस्टन आया, फिर लॉर्ड ऑकलैंड आया, फिर एलन बरो आया, लॉर्ड हार्डिंग प्रथम आया, फिर लॉर्ड डलहौजी आया। इसके बाद क्रम से लॉर्ड कैनिंग आता है, कैनिंग के बाद लॉर्ड एल्गिन आता है, फिर रॉबर्ट नेपियर, टी डेनिसन, ये सब आते हैं। फिर इसके बाद रॉबर्ट सेंट लॉरेंस आता है, हाँ John Lawrence, Lord Mayo, Lord Mayo के बाद Northbrook, Lord Lytton, Lord Ripon, Lord Dufferin, Lord Lansdowne, Lord Elgin, इसके बाद Curzon, Minto, Hardinge, Chelmsford, Reading, Irwin, इसके बाद Willingdon, Linlithgow, Lord Wavell, Mountbatten और राजगोपालाचारी। सब के बारे में डिटेल सारा कुछ देख लिया। अब आपका काम क्या है, दो से तीन बार इस वीडियो को देखना, दो से तीन बार देखेंगे गारंटेड सब कुछ समझ में आ जाएगा। बहुत आसान कहानी है ये। अब अगली कहानी थोड़ा सा मैं गैप दूंगा, ठीक है, इसका तीसरे पार्ट के रूप में हम शुरू करेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का उदय, ठीक है। थोड़ा सा आप लोग बढ़िया गहरी लंबी सांस लेकर के तैयार होके बैठिए, इसको बार बार देखना है। ये वाला टॉपिक आपको अभी हम दस मिनट बाद शुरू करेंगे, ठीक है। दस मिनट में कुछ नहीं करना, लंबी गहरी सांस भर लेनी है बस।